अध्याय पैंतीस, द्वितीय विश्व युद्ध second world war. लगभग 20 साल की शांति के बाद 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस के दिन युद्ध की अग्नि ने फिर सारे यूरोप को अपनी लपटों में समेट लिया और कुछ ही दिनों में ये संघर्ष विश्वव्यापी हो गया। विगत दो दशाब्दियों के इतिहास के अध्ययन के बाद ये प्रश्न पूछना स्वाभाविक है कि शांति स्थापित रखने के अथक प्रयास के बाद भी द्वितीय विश्व युद्ध क्यों छिड़ गया? क्या संसार के लोग और विविध देश के शासक ये चाहते थे? नहीं, बात बिल्कुल ऐसी नहीं थी। समूचे संसार में शायद कोई भी समझदार व्यक्ति ऐसा नहीं था जो युद्ध की कामना करता हो। बच्चे, बूढ़े, स्त्री, पुरुष तथा सभी वर्ग की जनता शांति चाहती थी। इसी तरह यूरोप की कोई भी सरकार युद्ध नहीं चाहती थी। यहाँ तक जर्मन सरकार भी युद्ध से बचना चाहती थी, स्वयं हिटलर भी युद्ध नहीं चाहता था। अंतिम समय तक हिटलर का यही विचार था कि संकट पैदा करके, धौंस देकर, डरा धमकाकर पोलैंड से डांसिंग छीन लिया जाए। वे जानता था कि युद्ध से उसका सर्वनाश हो जाएगा। बिना युद्ध किए ही विजय हासिल कर लेना उसकी चाल थी। वास्तव में युद्ध के बिना विजय के सिद्धांत पर ही उसकी सारी मान मर्यादा निर्भर थी, पर ऐसा नहीं हो सका, किसी की इच्छा नहीं होने पर भी युद्ध छिड़ गया। ऐसा क्यों हुआ और इसके लिए कौन जिम्मेवार था? वर्साय व्यवस्था की त्रुटियाँ। 1919 के पेरिस शांति सम्मेलन में शांति का महल नहीं खड़ा किया जा सकता था। उस समय ये आम विश्वास था कि वर्साय संधि के द्वारा एक ऐसे विष वृक्ष के बीज का आरोपण किया गया है, जो कुछ ही समय में एक विशाल संग्राहक वृक्ष के रूप में खड़ा हो जाएगा और उसका कटु फल सबको बुरी तरह चखना पड़ेगा। कहा जाता था कि विल्सन के आदर्शवादी सिद्धांत के आधार पर वर्साय व्यवस्था की स्थापना हुई थी, लेकिन ये बात सर्वथा गलत है। विल्सन के आदर्शों को किसी भी स्थान पर नहीं अपनाया गया था। पराजित राज्यों के सम्मुख आरोपित संधियों को स्वीकार करने के सिवा कोई चारा नहीं था। उसके लिए यही बुद्धिमानी थी कि वे आँख मींच कर कठोर संधि के कड़वे घूंट को चुपचाप कंठ के नीचे उतार ले। लेकिन ये स्थिति अधिक दिनों तक टिकने वाली नहीं थी। ये निश्चित था कि कभी न कभी वह समय अवश्य आएगा जब जर्मनी एक शक्तिशाली राज्य बनेगा और वर्साय के घोर अपमान का बदला अपने शत्रुओं से लेगा। विजय के मद में चूर मित्र राष्ट्रों ने इस बात पर जरा भी ध्यान नहीं दिया कि जर्मनी के साथ इस प्रकार का दुर्व्यवहार करके वे भविष्य के लिए कितने खतरनाक कांटे बो रहे हैं। वर्साय व्यवस्था की दूसरी कमजोरी भी थी। इसके द्वारा यूरोप में अनेक खतरा के केंद्रों का निर्माण हुआ था। कहा जाता है कि इस व्यवस्था के कारण यूरोप का बाल्कनीकरण हो गया था। झूठी राष्ट्रीयता के नाम पर यूरोप का टुकड़ा टुकड़ा कर दिया गया था और पुराने साम्राज्यों के स्थान पर असंख्य छोटे छोटे राज्य पैदा हो गए थे। प्रायः ये सब राज्य भविष्य के खतरे के तूफानी केंद्र थे। इसके अतिरिक्त वर्साय व्यवस्था के द्वारा सुडेटेनलैंड, डांजिंग, पॉलिश गलियारे जैसे असंख्य एल्सस लॉरेन पैदा हो गए थे। ये निश्चित था कि उपयुक्त समय आने पर इन खतरनाक केंद्रों में संकट उपस्थित होंगे और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर उनका बहुत बुरा असर पड़ेगा। लेकिन 1919 के राजनेता शायद इसकी कल्पना नहीं कर सके। हिटलर के उत्कर्ष में इस बात से बड़ी मदद मिली थी, अतएव यदि वर्साय व्यवस्था को युद्ध का कारण माना जाए तो कुछ गलत ना होगा। पृष्ठ 428 ब्रिटिश नीति। इसमें कोई शक नहीं कि जमाने से शक्ति संतुलन का सिद्धांत ब्रिटिश विदेश नीति का एक महत्वपूर्ण तत्व रहता आया है। पर युद्धोत्तर काल की ब्रिटिश विदेश नीति में इस तत्व पर अधिक ज़ोर देना इतिहास के साथ अन्याय करना होगा। वास्तव में इस काल को ब्रिटिश विदेश नीति में शक्ति संतुलन का सिद्धांत उतना प्रबल नहीं था जितना रूसी साम्यवाद के प्रसार को रोकने का प्रश्न था। जिस ब्रिटिश नीति को तुष्टिकरण अपीसमेंट पॉलिसी की नीति कहा जाता है, वे वास्तव में प्रोत्साहित करों की नीति थी। साम्राज्यवादी ब्रिटेन की सबसे बड़ी समस्या जर्मनी नहीं, वरन साम्यवादी प्रसार को रोकना था। इस काल में ब्रिटेन में नीति निर्धारकों का ये अनुमान था कि एशिया में जापान और सोवियत संघ तथा यूरोप में जर्मनी और सोवियत संघ भविष्य के वास्तविक प्रतिद्वंदी हैं। अगर इन शक्तियों को आपस में लड़ाता रह जाए और इस तरह एक दूसरे पर रुकावट डालते रहें तो ब्रिटेन निर्विरोध अपने विश्वव्यापी साम्राज्य को कायम रखे रह सकता है। ब्रिटेन की नीति ये थी कि फ्रांस के साथ असहयोग करके उस पर दबाव डालकर हिटलर, मुसोलिनी और हिरोहितो को साम्यवादी रूस के खिलाफ उभारा जाए और उसकी सहायता करके साम्यवादी रूस का विनाश करवा दिया जाए। इसमें शक्ति संतुलन का कोई सिद्धांत काम नहीं कर रहा था, क्योंकि सोवियत संघ अभी बहुत कमज़ोर था। ब्रिटिश शासकों की ये नीति गलत तर्क पर आधारित थी। इसका कारण ये था कि उस समय ब्रिटेन की नीति का निर्धारण कुछ अनुभवहीन तथा साम्यवाद विरोधी व्यक्तियों के हाथ में था। Colonel Blimp, Chamberlain, Bank of the England के governor Montagu Norman, Lord Beaverbrook, Jacob Astor, London Times तथा गौर जैसे पत्रकार, डीन एक जैसे लेखक, कैंटरबरी के आर्क बिशप तथा अनेक पूंजीपति तथा जमींदार और प्रतिक्रियावादी इस गुट के प्रमुख सदस्य थे और लोगों के हाथों में भाग्य निर्धारण का काम था। जिस देश की नीति निर्धारण में ऐसे लोगों का हाथ हो, वहाँ की नीति साम्यवादी विरोधी नहीं तो और क्या हो सकती थी। चैम्बरलेन इस दल का नेता था, इन लोगों के हाथ की कठपुतली। मई उन्नीस में चैम्बरलेन ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना तथा कथित तुष्टिकरण की नीति का वह प्रतिमूर्ति ही था। चेकोस्लोवाकिया का विनाश भी इसी उद्देश्य से कराया कि इससे हिटलर प्रोत्साहित होकर सोवियत संघ पर चढ़ाई कर देगा। इसी भावना से प्रेरित होकर वे पोलैंड के विनाश में भी अपना सहयोग देने को तैयार था, किंतु हिटलर की जिद के कारण वे अपने इस कुकार्य में सफल नहीं हो सका। उसकी इस नीति का परिणाम सारे संसार को भुगतना पड़ा।
वचन विमुखता। हॉब्स ने लिखा है कि जब मनुष्य अपने दिए हुए वचनों का पालन नहीं करते, संधि की शर्तों को पूरा करने में हिचकिचाते हों तो वैसी स्थिति में हम युद्ध की स्थिति और प्राकृतिक अवस्था में रहते हैं। अपने द्वारा दी गई प्रतिज्ञाओं पर नहीं टिकना सबसे बड़ा अपराध है। ऐसा करके मनुष्य केवल अपने ही प्रति नहीं, बल्कि उस व्यक्ति के प्रति भी अन्याय करता है, जिसके साथ वे कुछ प्रतिज्ञा किए रहता है। राष्ट्र संघ के विधान पर हस्ताक्षर करके सभी सदस्य राज्यों ने वादा किया था कि वे सामूहिक रूप से सबकी प्रादेशिक अखंडता और राजनीतिक स्वतंत्रता की रक्षा करेंगे। लेकिन जब मौका आया तब सब के सब पीछे हट गए। जापान चीन पर बलात्कार करता रहा, इटली अबिसीनिया को रौंदता रहा, दोनों आक्रांत देश राष्ट्रसंघ के सदस्य थे, पर किसी ने कुछ नहीं किया। इसके बाद चेकोस्लोवाकिया की बारी आई। फ्रांस चेकोस्लोवाकिया की रक्षा करने के लिए वचनबद्ध था, लेकिन जब समय आया तो वे अपने मित्र को बचाने तो नहीं ही गया, उल्टे उसके विनाश में सहायक हो गया। म्यूनिक समझौते के द्वारा ब्रिटेन और फ्रांस परिवर्तित चेक सीमा को गारंटी दिए हुए थे, पर जब हिटलर बचे हुए प्रदेश को भी हड़पने लगा तो किसी ने उसका विरोध नहीं किया। इससे बढ़कर विश्वासघात और क्या हो सकता था? इस नीति का परिणाम ये हुआ कि छोटे छोटे राज्यों का विश्वास जो अपनी सुरक्षा के लिए बड़े राष्ट्रों पर ही निर्भर थे, बड़े राष्ट्रों पर से उठने लगा। इससे भी बढ़कर इसका दूसरा परिणाम ये हुआ कि धोखेबाजी की नीति से आक्रामक प्रवृत्तियों को काफ़ी प्रोत्साहन मिला। जापान ने चीन पर आक्रमण किया और उसे कोई दंड नहीं मिला। मुसोलिनी को इससे प्रोत्साहन मिला और उसने अबिसीनिया पर चढ़ाई कर दी। अबिसीनिया पर आक्रमण करने वालों को कोई दंड नहीं मिला, इसलिए हिटलर ने ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया को हड़प लिया। ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया पर आक्रमण का भी कोई विरोध नहीं हुआ। इस कमज़ोरी से फिर लाभ उठाकर हिटलर ने पोलैंड पर चढ़ाई कर दी। अगर सभी राष्ट्र अपने दिए गए वचनों का पालन करते रहते और आक्रमण के अवसर पर संधि के अनुसार अपने साथियों की मदद करते रहते तो आक्रामक प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन नहीं मिलता और दूसरा विश्व युद्ध छिड़ने से बच जाता। पृष्ठ चार सौ उनतीस। गुटबंदी। आधुनिक युग में दुनिया के अधिकतर लोगों के मन में ये एक अंधविश्वास जम गया है कि सैन्य संधि गुटबंदी से विश्व शांति कायम रखी जा सकती है। शांति बनाए रखने के नाम पर यूरोपीय राज्यों के बीच विविध सैन्य संधियाँ हुई, जिसके फलस्वरूप यूरोप फिर से दो विरोधी गुटों में बंध गया। एक गुट का नेता जर्मनी था और दूसरे का फ्रांस। इस गुटबंदियों पर पहले ही काफ़ी प्रकाश डाला जा चुका है। यहाँ पर यह कह देना अनुचित नहीं कि इन गुटों के मूल में दो बातें थी, एक सैद्धांतिक समानता और दूसरी हितों की एकता। इटली, जापान और जर्मनी एक सिद्धांत फासिस्टवाद में विश्वास करते थे। वर्साय संधि से उनको समान रूप से शिकायत थी और उसका उल्लंघन करके अपनी शक्ति को बढ़ाने में उनका एक समान हित था। इसके विपरीत फ्रांस, चेकोस्लोवाकिया, पोलैंड इत्यादि देशों का एक हित था।
वर्साई व्यवस्था से उन्हें काफ़ी लाभ पहुँचा था और इसलिए यथास्थिति बनाए रखने में ही उनका हित था। बहुत दिनों तक ब्रिटेन इस गुट में शामिल नहीं हुआ, पर अधिक दिनों तक ब्रिटेन गुट से अलग नहीं रह सका। परिस्थिति से बाध्य होकर उसे भी इस गुट में सम्मिलित होना पड़ा। उधर रूस की हालत कुछ दूसरी ही थी। साम्यवादी होने के कारण पूंजीवादी और फासिस्टवादी दोनों गुट उससे घृणा करते थे और कोई उसको अपने गुट में सम्मिलित करना नहीं चाहता था। पर जब यूरोप की स्थिति बिगड़ने लगी तो दोनों गुट उससे अपने अपने गुट में शामिल करने के लिए प्रयास करने लगे। अंत में जर्मनी को इस प्रयास में सफलता मिली और सोवियत संघ उसके गुट में सम्मिलित हो गया। इस प्रकार युद्ध आते आते यूरोप दो स्पष्ट विरोधी गुटों में फिर से विभक्त हो गया। इसके फलस्वरूप यूरोप का वातावरण दूषित होने लगा तथा राष्ट्रों के बीच मनमुटाव पैदा होने लगा। एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के गुट को अपने सीने पर तनी हुई कटार की भांति समझने लगे और उससे बचने के उपाय करने लगे। राष्ट्रों के परस्पर संबंध बिगाड़ने में इन गुटबंदियों का कम हाथ नहीं था। इस दृष्टि से गुटबंदियाँ द्वितीय विश्व युद्ध का बहुत बड़ा कारण थी। हथियारबंदी। जब राष्ट्र के बीच मनमुटाव पैदा होने लगता है, एक देश दूसरे देश से संशकित होने लगता है तो वे अपनी सुरक्षा के प्रबंध में जुट जाते हैं। इस अवस्था में सुरक्षा का एकमात्र उपाय हथियारबंदी समझा जाता है, जो राष्ट्र जितना अधिक शक्तिशाली होगा, जिसके पास जितनी अधिक सेना रहेगी, वे अपने को उतना ही अधिक शक्तिशाली समझता है। इस सिद्धांत में यूरोप के सभी राज्य विश्वास करते थे। युद्ध के बाद जर्मनी यद्यपि बिल्कुल पस्त पड़ा हुआ था, फिर फ्रांस को जर्मनी से काफ़ी भय था, इसलिए वह हथियारबंदी में हमेशा लगा रहता था। युद्ध के बाद भी वह सैनिक शक्ति में सर्वप्रथम स्थान रखता था। हर वर्ष उसका सैनिक बजट बढ़ता ही जाता था। प्रथम महायुद्ध में फ्रांस की सीमा को जर्मनी बड़ी आसानी से पार कर गया था। अतः भावी जर्मन आक्रमण से बचने के लिए फ्रांस ने उन्नीस में स्विट्जरलैंड की सीमा से डनकर्क तक किलों की एक श्रृंखला तैयार की, जिसको मैगिनो लाइन कहते हैं। पृष्ठ 430। 1935 में जब संसार की स्थिति काफ़ी बिगड़ गई तो ब्रिटेन में भी हथियारबंदी शुरू हो गई। फ्रांस के साथ ही देशों में ये पहले से ही जारी थी। ब्रिटेन का अनुकरण करते हुए वे देश भी हथियारबंदी करने लगे, जो अभी तक चुप बैठे थे। इस समय तक जर्मनी में नात्सी क्रांति हो चुकी थी। हिटलर ने वर्साय की संधि की उस शर्त को, जिसके द्वारा जर्मनी पर सैनिक पाबंदियाँ लगा दी गई थी, सबसे पहले मानने से इनकार कर दिया और ज़ोर ज़ोर से हथियारबंदी करने लगा। कुछ ही दिनों में जर्मनी की सैन्य शक्ति भी काफ़ी बढ़ गई। उसका वेहरमैक्टे थल सेना और लुफ्टवाफे वायुसेना संसार की सबसे शक्तिशाली सैन्य शक्ति थी।
फ्रांस की मैगिनो लाइन के जवाब में उसने भी एक समानांतर सिगफ्रीड लाइन बनाई, जो किसी भी हालत में फ्रांस की किलाबंदी से कम नहीं थी। इस प्रकार देखते देखते सारा यूरोप एक शस्त्रागार हो गया। सभी देशों में सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई। राष्ट्रीय बजट का अधिकांश सेना पर खर्च होता था। वर्षों तक राष्ट्रसंघ के तत्वावधान में इस बात का प्रयास होता रहा कि हथियारबंदी की होड़ रुक जाए, लेकिन राष्ट्रसंघ को सफलता नहीं मिली और यूरोप में शस्त्रीकरण की दौड़ होती रही। इस सैनिक तैयारी को देखकर ये निष्कर्ष निकाला जाने लगा कि युद्ध अब अवश्यंभावी है और उसके लिए तैयार रहना ही ठीक है। राष्ट्रसंघ की भ्रामक शक्ति। प्रथम विश्व युद्ध के बाद राष्ट्रसंघ की स्थापना इसी उद्देश्य से की गई थी कि वे संसार में शांति कायम रखेगा। लेकिन जब समय बीतने लगा और परीक्षा का अवसर आया तो राष्ट्रसंघ एक बिल्कुल शक्तिहीन संस्था साबित हुआ। जहाँ तक छोटे छोटे राष्ट्रों के पारस्परिक झगड़ों का प्रश्न था, राष्ट्रसंघ को उनमें कुछ सफलता मिली, लेकिन जब बड़े राष्ट्रों का मामला आया तो राष्ट्रसंघ कुछ भी नहीं कर सका। जापान ने चीन पर चढ़ाई कर दी और इटली ने अब सिसिलिया पर हमला किया, पर राष्ट्रसंघ उसको रोकने में बिल्कुल असमर्थ रहा। अधिनायकों का पता चला कि राष्ट्रसंघ बिल्कुल शक्तिहीन संस्था है और वे जो चाहे कर सकते हैं। पर राष्ट्रसंघ की असफलता के लिए उस संस्था को दोष देना ठीक नहीं है। चर्चिल ने ही कहा था कि राष्ट्रसंघ की असफलता के लिए राष्ट्रसंघ दोषी नहीं है, वरन उसके सदस्य दोषी हैं। राष्ट्रसंघ राज्यों की एक संस्था थी और उनका कर्तव्य था कि वे उस संस्था को सफल बनाएँ। राष्ट्रसंघ ने अबिसीनिया पर आक्रमण करने के अपराध में इटली को दंड दिया। उसके विरुद्ध आर्थिक पाबंदियाँ लगाई गई, लेकिन ब्रिटेन और फ्रांस ने इसमें राष्ट्रसंघ के साथ सहयोग नहीं किया। राष्ट्रसंघ की निष्क्रियता के जो भी कारण हों, लेकिन उस पर से लोगों का विश्वास जाता रहा और जिस उद्देश्य से इसकी स्थापना हुई थी, उसकी पूर्ति करने में वे सर्वथा असफल रहा। युद्ध की लपटों में नात्सी विद्युत प्रहार। 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को उस विध्वंसकारी द्वितीय महायुद्ध का प्रारंभ हुआ, जिससे बचने के लिए विगत दो दशाब्दियों से यूरोप के राजनीतिज्ञ प्रयास करते आ रहे थे। ये हिटलर की आक्रामक नीति तथा ब्रिटेन और फ्रांस की तुष्टिकरण नीति का तार्किक परिणाम था। सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में जो द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ, वह अगस्त 1945 तक चलता रहा। छह वर्षों तक चलने वाले इस युद्ध ने अनेक चढ़ाव उतार देखे। 1942 के मध्य तक हिटलर की सेनाएँ यूरोप को रौंदती रही, एक के बाद दूसरे देश को कुचलती रही। इतनी छोटी अवधि में लगभग सारा यूरोप उसके पांव पर लौटने लगा था। वे इतने बड़े भूभाग का स्वामी बन चुका था, जिसकी कल्पना सिकंदर और नेपोलियन जैसे विजेता भी नहीं कर सके थे।
अटलांटिक से वोल्गा तक और भूमध्य सागर से काकेशस तक उसकी तूती बोलने लगी थी। किंतु 1942 के अंतिम दिनों में स्थिति ने पलटा खाया और हिटलर की सितारा कमज़ोर पड़ने लगा। इस समय तक महायुद्ध केवल यूरोपीय युद्ध ही नहीं रह गया था। युद्ध में जापान, अमेरिका और सोवियत संघ के प्रवेश के कारण इसका स्वरूप विश्वव्यापी युद्ध के रूप में परिवर्तित हो चुका था। द्रुत गति से घटने वाली इन घटनाओं का संक्षिप्त विवरण इस प्रकार है। पृष्ठ 441 पोलैंड का युद्ध। पोलैंड पर हिटलर का आक्रमण द्वितीय विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण था। मार्च उन्नीस सौ उनतालीस में चेकोस्लोवाकिया के पूर्ण विनाश के तुरंत ही बाद हिटलर ने निर्णय कर लिया कि उसका दूसरा प्रहार पोलैंड पर होगा, लेकिन इसमें कुछ दिक्कतें थी। चेकोस्लोवाकिया पर आधिपत्य के बाद ब्रिटेन और फ्रांस पोलैंड की प्रादेशिक अखंडता की गारंटी दे चुके थे। पहले की अपेक्षा अब उसका रुख कड़ा हो चुका था। उधर सोवियत संघ भी पोलैंड के विनाश को चुपचाप बैठे नहीं देख सकता था। ये ठीक है कि पोलैंड के शासक कट्टर सोवियत विरोधी थे और इसलिए हिटलर के हाथों उनका विनाश होते देख सोवियत संघ को खुशी ही होती। पर स्वयं सोवियत संघ का राष्ट्रीय हित इस बात में था कि वे पोलैंड पर जर्मनी का आधिपत्य कायम न होने दे। मीन कैंप में हिटलर ने स्पष्ट कर दिया था कि उसका अंतिम उद्देश्य सोवियत संघ को हड़पना और साम्यवाद का जड़मूल से विनाश करना है। सोवियत संघ के नेता हिटलर के इन विचारों की उपेक्षा नहीं कर सकते थे। अतः ये संभव था कि पोलैंड में हिटलर का विरोध स्टालिन भी करे। ब्रिटेन और फ्रांस पहले ही पोलैंड को गारंटी दे चुके थे। इस परिस्थिति में पोलैंड पर हमला करने पर हिटलर को दो मोर्चा, पूर्व और पश्चिम पर युद्ध करना पड़ता। हिटलर इस संभावना से बचना चाहता था, अतः उसने सोवियत संघ से समझौता कर लेना ही ठीक समझा। 21 अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को रूसी जर्मन अनाक्रमण संधि हिटलर के इन्हीं विचारों का परिणाम था। सोवियत संघ से समझौता करके हिटलर पूर्वी मोर्चा की तरफ़ से निश्चिंत हो गया और पोलैंड पर हमला करने की तैयारी करने लगा। डांजिग पर पॉलिश गलियारे को लेकर युद्ध का बहाना भी मिल गया और 1 सितंबर को पोलैंड को बिना विधिवत सूचित किए बिना अंतिमेथम दिए हुए जर्मनी ने पोलैंड पर चढ़ाई कर दी। ये द्वितीय विश्व युद्ध का प्रारंभ था। शुक्रवार पहली सितंबर के चार बजे सुबह में जब सारा यूरोप अभी सोया हुआ था कि हिटलर की सेना पोलैंड की सीमा पार कर गई। ये असल विद्युत प्रहार था। बिजली की तड़क की तरह विशाल जर्मन सेना पोलैंड पर एकाएक टूट पड़ी। एक तरफ़ से जर्मन लुफ्तवाफे ने पोलैंड पर गोलाबारी करके उसके यातायात के साधन जैसे रेलवे, हवाई मैदान और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों को नष्ट कर दिया। हवाई हमले के साथ साथ जर्मनी बेहरमक्त पोलैंड को रौंदती हुई आगे बढ़ने लगी। बहुत दिनों से सारी दुनिया इन सेनाओं की सामरिक साधनों के विषय में सुनती आ रही थी।
लेकिन उस दिन पोलैंड को पहले पहल इसका प्रत्यक्ष अनुभव हुआ। पोलिश सेना की आँखें चकाचौंध हो गई, यहाँ तक कि पोलैंड के सैनिक अफसर ठीक से अपनी सेना की युद्धबंदी भी नहीं कर सके। टैंकों, ट्रंकों और लॉरियों पर सवार जर्मन सेना पोलैंड में इतनी द्रुत गति से घुसी कि पोलिश सेना को उसका मुकाबला करने का मौका ही नहीं मिला। 27 सितंबर तक पोलैंड का काम तमाम हो चुका था। उस दिन पोलैंड ने जर्मनी के सम्मुख आत्मसमर्पण कर दिया। इसी बीच 3 सितंबर को ब्रिटेन और फ्रांस अपने वादे के अनुसार जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर चुके थे। ब्रिटिश युद्ध उद्घोषणा के बाद कॉमनवेल्थ के राज्यों ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका तथा कनाडा ने भी जर्मनी के खिलाफ युद्ध घोषित कर दिया। नई दिल्ली से एक घोषणा निकालकर वायसराय ने भारत को भी युद्ध में सम्मिलित कर दिया। पोलैंड का ब्रिटेन और फ्रांस के द्वारा सैनिक मदद भेजने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता था, क्योंकि वहाँ के सभी यातायात के साधन और हवाई मैदानों पर जर्मनी का अधिकार हो चुका था। यूरोप के अन्य भागों में ऐसी घटनाओं को घटते देख सोवियत संघ चुपचाप नहीं बैठ सकता था। संपूर्ण पोलैंड पर जर्मनी का अधिकार हो जाने से जर्मनी और सोवियत संघ की सीमाएँ मिल जाती थी। इससे सोवियत सुरक्षा को खतरा था। व्यवहारिक दृष्टिकोण से ये आवश्यक था कि पोलैंड के पूर्वी हिस्से पर सोवियत संघ अपना आधिपत्य कायम कर ले। अतः 17 सितंबर को सोवियत संघ ने भी पोलैंड पर आक्रमण करके उसके पूर्वी क्षेत्र पर अपना आधिपत्य जमा लिया। 28 सितंबर को जर्मनी और सोवियत संघ में एक समझौता हुआ, जिसके अनुसार पोलैंड को जर्मन और सोवियत क्षेत्रों में विभाजित कर लिया गया। ये पोलैंड का चौथा विभाजन था, जिसके फलस्वरूप पोलैंड एक बार फिर से दुनिया के नक्शे से विलीन हो गया। पृष्ठ 432। पॉलिश युद्ध के समय सबसे मार्के की बात यह थी कि पोलैंड ने अपने बचाव के लिए कभी भी राष्ट्रसंघ से अपील नहीं की। राष्ट्रसंघ अभी भी जीवित था और पोलैंड जर्मनी के विरुद्ध अपना मामला उसके पास ले जा सकता था। लेकिन राष्ट्रसंघ को एक बेकार संस्था बनाने में पॉलिश नेताओं ने स्वयं योगदान दिया था और उन्हें इस निष्कर्ष पर पहुँचते देर न लगी कि राष्ट्रसंघ से अपील करना व्यर्थ है। ब्रिटेन और फ्रांस ने भी इसकी आवश्यकता नहीं समझी। रूसी आक्रमण। पोलैंड के एक हिस्से पर आधिपत्य जमा लेने से ही सोवियत सुरक्षा की समस्या का समाधान नहीं हो रहा था। भावी खतरे से बचने के लिए सोवियत संघ के लिए ये अति आवश्यक था कि वे इस्तोनिया, लेटविया और लिथुएनिया पर अपना प्रभाव क्षेत्र कायम कर ले। जर्मनी उस समय पश्चिमी मोर्चों पर ब्रिटेन और फ्रांस के साथ व्यस्त था। इस मौके से लाभ उठाकर सोवियत संघ ने बाल्टिक के उपरोक्त तीन राज्यों के विदेश मंत्रियों को मास्को बुलाया गया और तीनों के साथ सोवियत संघ ने पारस्परिक सहयोग की संधियाँ कर ली। इन संधियों के अनुसार सोवियत संघ को उपरोक्त तीनों राज्यों में सेना रखने की अनुमति मिल गई। बदले में सोवियत संघ ने इन राज्यों को प्रादेशिक अखंडता को बनाए रखने का वादा किया।
लिथुएनिया को विल्ना का प्रदेश, जिस पर वे वर्षों के आँखें गड़ाए हुए थे, प्राप्त हो गया। संधि की शर्तों को देखकर किसी को इस बात में संदेह नहीं रह गया कि वे समय दूर नहीं जब ये राज्य पूर्ण रूप से सोवियत संघ में मिला लिए जाएँगे। ब्रिटेन और जर्मनी ने इस व्यवस्था को मानने से इनकार किया, पर जर्मनी ने मान्यता दे दी और इस क्षेत्र के जर्मन निवासियों को वहाँ से हटा लिया गया। तीन बाल्टिक देशों में सोवियत सैनिक अड्डों के कायम हो जाने से सोवियत सुरक्षा की समस्या बहुत हद तक हल हो गई। फिर भी सोवियत नेता ये अनुभव करते रहे कि लेनिनग्राड की रक्षा तब तक ठीक से नहीं हो सकती है, जब तक इसके इर्द गिर्द के भूभाग और समुद्र पर सोवियत प्रभाव न कायम हो जाए। इसके लिए फिनलैंड को सोवियत प्रभाव क्षेत्र में लाना आवश्यक था। अक्टूबर से सोवियत सरकार फिन सरकार से वार्ताएँ करने लगी। उसका विचार था कि बाल्टिक राज्यों की तरह फिनलैंड भी सोवियत सरकार को विशेष सुविधा प्रदान करे। फिनलैंड ने सोवियत सरकार की सभी मांगों को स्वीकार कर लिया, किंतु उसने हेगो के बंदरगाहों को देने से इनकार कर दिया, क्योंकि इस स्थान पर फिन सरकार की सारी सुरक्षा व्यवस्थाएँ केंद्रीभूत थी। हेगो के प्रश्न को लेकर सोवियत फिन वार्तालाप ठप पड़ गया। 26 नवंबर को मोलोतोव ने फिनलैंड पर यह आरोप लगाया कि उसके सीमांत संतरियों ने सोवियत सैनिकों पर गोली चलाई है। सोवियत फिन वार्तालाप भंग हो गया और मास्को ने 1932 के सोवियत फिन समझौते को तोड़कर फिनलैंड पर चढ़ाई कर दी। आक्रमण होने पर फिनलैंड ने पश्चिमी राज्यों तथा राष्ट्र संघ में सोवियत संघ के विरुद्ध अपील की। फ्रांस, इटली, स्पेन और ब्रिटेन से फिनलैंड की मदद करने के लिए बहुत बड़ी संख्या में स्वयंसेवक भेजे गए। ब्रिटिश और फ्रांसीसी सरकारों ने फिनलैंड में सेना भेजने के लिए स्वीडन और नॉर्वे की सरकारों से रास्ता मांगा, लेकिन तटस्थ होने के नाते इन देशों ने आंग्ल फ्रांसीसी मांग को अस्वीकार कर दिया। इसी बीच 2 दिसंबर को फिनलैंड की शिकायत जेनेवा पहुँची। 14 दिसंबर को राष्ट्रसंघ कौंसिल ने फिनलैंड पर रूसी आक्रमण की शिकायत पर विचार किया। मास्को ने इस समस्या पर बात करने से इनकार कर दिया। अर्जेंटीना ने सोवियत संघ को राष्ट्रसंघ से निकाल देने की मांग की और कौंसिल ने उसके प्रस्ताव को मानकर सोवियत संघ को राष्ट्रसंघ से निकाल दिया। जब जापान, इटली और जर्मनी आक्रमण के बाद आक्रमण कर रहे थे तो किसी को इस तरह का प्रस्ताव लाने की हिम्मत नहीं हुई थी। लेकिन कौंसिल के अधिकांश सदस्य साम्यवाद को फासिस्टवाद से अधिक खतरनाक समझते थे और इसलिए आक्रामक साम्यवाद को दंड देने के लिए उत्सुक थे। राष्ट्रसंघ विधान को कायम रखने और सामूहिक सुरक्षा के सिद्धांत की रक्षा करने में जितनी दिलचस्पी सोवियत संघ ने दिखलाई थी, उतनी शायद किसी अन्य राज्य ने नहीं। फिर भी सोवियत संघ को राष्ट्रसंघ से निकाल दिया गया, लेकिन फिनलैंड को इससे कोई लाभ नहीं पहुँचा। उसके प्रति ये केवल एक बनावटी सहानुभूति थी। सोवियत संघ के विरुद्ध कोई पाबंदी नहीं लगाई गई, उसका आक्रमण जारी रहा।
पृष्ठ 433 जहाँ तक युद्ध का प्रश्न था, छोटा सा फिनलैंड ने जमकर शक्तिशाली सोवियत संघ का मुकाबला किया। युद्ध के प्रारंभिक दिनों ने उसने लाल सेना के छक्के छुड़ा दिए, लेकिन स्थिति बदली और फरवरी 1940 में सोवियत संघ ने सेना को सुसंगठित कर फिनलैंड पर ज़ोर का धावा बोल दिया। फिनलैंड इस हमले का जवाब नहीं दे सका और 12 मार्च को उसने आत्मसमर्पण कर दिया। उसी दिन फिनलैंड और सोवियत संघ में एक संधि हुई, जिसके अनुसार साम्यवादी रूस को वे सारी सैनिक सुविधाएँ प्राप्त हो गई, जिनको वे आवश्यक समझता था। फिनलैंड की सोवियत प्रभावित क्षेत्र में आ जाने से सोवियत संघ की सुरक्षा की समस्या बहुत अंशों में हल हो गई। लेकिन फिनलैंड को हराने में जितना समय लगा था, उतनी जितनी दिक्कतें उठानी पड़ी थी, उसके कारण संसार में एक महान भ्रम फैल गया। लोगों ने समझा कि सोवियत संघ देखने में ही एक विशाल देश है, पर भीतर से वे खोखला है, क्योंकि एक छोटे राज्य को हराने में उसको अनेक मुसीबतों का सामना करना पड़ा था। इसी भ्रम में पड़कर जर्मनी ने पीछे चलकर सोवियत संघ पर चढ़ाई कर दी। पश्चिमी मोर्चा। तीन सितंबर को ब्रिटेन और फ्रांस के द्वारा जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा हुई थी। इसके तुरंत ही बाद ब्रिटिश सेना ने एक लाख अट्ठावन हज़ार सैनिक फ्रांस भेज दिए गए। ब्रिटेन और फ्रांस की संयुक्त सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति फ्रांसीसी जनरल गामेली बनाया गया, लेकिन अगले छह महीनों तक पश्चिमी मोर्चे के युद्ध में कोई सरगर्मी नहीं रही। इसलिए एक अमेरिकी पत्रकार ने इस युद्ध को ध्वनि युद्ध, फोनी वॉर कहा था। गामेली ने जर्मनी पर जोरदार आक्रमण नहीं किया, यद्यपि उसको ऐसा करना चाहिए था। जर्मनी ने भी मैगिनो लाइन पर प्रहार नहीं किया, हवाई युद्ध की भी यही स्थिति रही। जर्मनी के हवाईबाज फ्रांस और ब्रिटेन के हवाईबाज भी काम कर रहे थे। कुछ ब्रिटिश विमानों ने जर्मनी पर पर्चे भी गिराए। बात यह थी कि कोई भी युद्धरत देश गोलाबारी करने में पहला कदम उठाना नहीं चाहता था। दोनों इस फेरे में थे कि पहले शत्रु हवाई गोलाबारी करे और तब उसका जवाब दिया जाए। लेकिन इस समय असल युद्ध समुद्रों पर हो रहा था। ब्रिटेन और फ्रांस का विचार था कि मैगिनो लाइन से फ्रांस और समुद्र से घिरे रहने के कारण ब्रिटेन की सुरक्षा निश्चित है। इन दो देशों पर जर्मनी का हमला सफल नहीं हो सकता। अतएव जर्मनी पर दबाव डालने के लिए उसकी आर्थिक नाकेबंदी को ही आवश्यक समझा गया। नाकेबंदी को लागू करने के फलस्वरूप समुद्र में जमकर लड़ाई हुई और दोनों पक्षों के बहुत से जहाज़ डुबाए गए। हिटलर के विविध शांति प्रस्तावों के कारण भी पश्चिमी राष्ट्र इस समय निष्क्रिय हो गए थे। 6 अक्टूबर को पोलैंड की विजय की खुशी मनाते हुए हिटलर ने कहा, जर्मनी को ब्रिटेन और फ्रांस पर कोई दावा नहीं है, इसलिए पश्चिमी युद्ध क्यों जारी रखा जाए, क्या पोलैंड के लिए? वर्साय संधि द्वारा स्थापित पोलैंड अब कभी भी अपना सिर नहीं उठा सकेगा। ये भीषण युद्ध को बंद कर शांति स्थापित करने की तरफ़ एक संकेत था।
लेकिन ब्रिटेन और फ्रांस हिटलर के झूठे वादों से इतना परिचित हो चुके थे कि उसकी बातों पर विश्वास करना असंभव था। चैम्बरलेन और दलादिए दोनों ने शांति प्रस्तावों को अस्वीकार कर दिया। पृष्ठ चार इटली का रुख। मुसोलिनी जर्मनी और इटली के समझौतों को लौह संधि आयरन पैक्ट कहा करता था। लेकिन जब जर्मनी लड़ाई में फंस गया तो मुसोलिनी ने हिटलर की कोई मदद नहीं की, वह तटस्थ बना रहा। वे सोवियत संघ के प्रति जर्मनी के नए रुख को देखकर चिंतित हो रहा था। फिनलैंड के युद्ध में इटली की सरकार ने फिन सरकार को कुछ सैनिक मदद भी दी, पर जर्मनी चाहता था कि इटली अपनी इस नीति को बदले और जर्मनी की सहायता करे। 10 मार्च 1940 को जर्मनी विदेश मंत्री रिबेंट्रॉप रोम गया, लेकिन वे इटली के नेताओं को प्रभावित नहीं कर सका। मुसोलिनी को छोड़कर किसी ने उससे ठीक से बात भी नहीं की। इस पर 18 मार्च को मुसोलिनी से मुलाकात करने के लिए स्वयं हिटलर इटली आया, लेकिन इस मुलाकात के परिणाम स्वरूप भी इटली की नीति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। मुसोलिनी की सारी सहानुभूति हिटलर के पक्ष में थी, पर मुसोलिनी की इस नीति को उसके अन्य साथियों का समर्थन प्राप्त नहीं हो सका। नॉर्वे और डेनमार्क पर आक्रमण। ब्रिटेन और फ्रांस के विरुद्ध जोरदार लड़ाई छिड़ने के पहले हिटलर नॉर्वे और डेनमार्क पर अधिकार कर लेना चाहता था। सामरिक दृष्टिकोण से आवश्यक भी था। ब्रिटिश नौसेना पर आक्रमण करने के लिए इन देशों में महत्वपूर्ण सैनिक अड्डे थे। इसके अतिरिक्त इन देशों के अपार प्राकृतिक साधन, लोहे की खान तथा खाद्य सामग्री को भी हथियाया जा सकता था। इसलिए उन्नीस सौ उनतालीस के शीतकाल में जर्मनी, नॉर्वे और डेनमार्क पर आक्रमण करने की योजना बनाने लगा। नॉर्वे में पहले से ही एक नात्सी पार्टी थी। जर्मनी नात्सी नेताओं ने नॉर्वे के नात्सी नेता मैथर क्विंसलिंग से संपर्क स्थापित किया। क्विंसलिंग दिसंबर के महीने में हिटलर से मिलने स्वयं बर्लिन गया, पर इन देशों पर आक्रमण करने में कुछ दिक्कतें थीं। स्कैंडिनेवियाई देश परंपरा से तटस्थ देश रहते आए थे और स्वयं हिटलर कई बार उनकी तटस्थता की रक्षा करने का वादा कर चुका था। इसके अतिरिक्त डेनमार्क और जर्मनी के बीच एक अनाक्रमण संधि भी थी। इन देशों पर आक्रमण करने के लिए हिटलर को शीघ्र बहाना मिल गया। जिस समय फिनलैंड पर सोवियत आक्रमण हुआ था, उस समय फिनलैंड को मदद पहुँचाने के लिए ब्रिटेन और फ्रांस, नॉर्वे और स्वीडन की सरकारों से रास्ता प्राप्त करने के लिए बातचीत कर रहे थे। यद्यपि नॉर्वे और स्वीडन ने इस मांग को अस्वीकार कर दिया तो भी हिटलर को एक बहाना मिल गया। इन देशों को ब्रिटिश आधिपत्य से बचाने के लिए जर्मनी ने अपना आक्रमण शुरू कर दिया। 9 अप्रैल 1940 को जर्मन सेना ने एकाएक नॉर्वे पर धावा बोल दिया। दूसरे दिन डेनमार्क पर भी लड़ाई हो गई। डेनिश सरकार ने तुरंत आत्मसमर्पण कर दिया और सारा डेनमार्क जर्मनी संरक्षणता में ले लिया गया। लेकिन नॉर्वे ने जर्मनी का विरोध करने का निश्चय किया। विद्युत गति से जर्मनी की सेना नॉर्वे में घुस पड़ी। देश के अंदर असंख्य धोखेबाज नात्सी थे और यहाँ वहाँ विद्रोह करके उन्होंने जर्मनी की मदद करनी शुरू की। इस स्थिति से लाभ उठाकर जर्मनी सेना आगे बढ़ती गई, पर देशभक्त नॉर्वे वासियों ने डटकर जर्मनी का मुकाबला किया। ब्रिटेन ने भी नॉर्वे को सहायता भेजी, किंतु ये सहायता पर्याप्त नहीं थी। परिणाम ये हुआ कि विरोध के बाद नॉर्वे की सामरिक शक्ति टूट गई। वहाँ के राजा और सरकार भागकर ब्रिटेन चले गए और जर्मनों ने अपने मददगार क्विंसलिंग के नेतृत्व में नॉर्वे के लिए कठपुतली सरकार संगठित कर ली। तब से क्विंसलिंग शब्द राष्ट्र के प्रति गद्दारी की प्राय बन गया। पृष्ठ 435 चर्चिल प्रधानमंत्री बना। हिटलर की नॉर्वे विजय का तत्कालिक प्रभाव ब्रिटेन की राजनीति पर पड़ा। उस समय चैम्बरलेन की नीति का सबसे बड़ा आलोचक विंस्टन चर्चिल था। प्रथम विश्व युद्ध के समय वे ब्रिटेन का नौसैनिक मंत्री था। उसके बाद कुछ दिनों के लिए उसका राजनीतिक जीवन मंद पड़ गया। अनुदार दल का सदस्य होते हुए भी वे चैम्बरलेन की तुष्टिकरण की नीति का कट्टर विरोधी था। सितंबर में जलयुद्ध छिड़ा तो वे फिर ब्रिटिश मंत्रिमंडल में अपने पुराने पद नौसैनिक मंत्री पर ले लिया गया। इसके बाद नॉर्वे का युद्ध छिड़ा और नॉर्वे हार गया। नॉर्वे की हार ब्रिटिश सैनिक नीति की पराजय थी। ब्रिटेन में हो हल्ला मचना शुरू हुआ। लोगों ने समझा कि चैम्बरलेन के नेतृत्व में ये जीतना संभव नहीं है। स्थिति पर विचार करने के लिए ब्रिटिश लोकसभा का अधिवेशन हुआ। स्वयं अनुदार दल के सदस्यों ने उसके इस्तीफे की मांग की। स्थिति काफ़ी नाजुक थी। हिटलर का दूसरा ज़बरदस्त आक्रमण शुरू होने ही वाला था। अतः 10 मई 1940 को चैम्बरलेन ने पद त्याग कर दिया और चर्चिल उसकी जगह पर प्रधानमंत्री नियुक्त हुआ। उसने मजदूर दल के नेता एटली और ग्रीनवुड को भी अपने मंत्रिमंडल में सम्मिलित कर एक राष्ट्रीय सरकार का संगठन किया। चैम्बरलेन भी इस मंत्रिमंडल में एक सदस्य के रूप में रहा। तीन अक्टूबर को बीमारी के कारण उसने पद त्याग कर दिया और 9 नवंबर को उसकी मृत्यु हो गई। द्वितीय महायुद्ध के भीषण प्रलय से ब्रिटेन को बचाकर निकालने का श्रेय यदि किसी को मिलना चाहिए तो चर्चिल को ही। उसमें नेता बनने की अपूर्व योग्यता थी। प्रधानमंत्री बनते ही सारा देश जोश और उमंग से उमड़ पड़ा, पर चर्चिल ने कहा, साथियों, खून, आँसू, मेहनत और पसीना के सिवा मैं आपको कुछ नहीं दे सकता हूँ। आप पूछेंगे, हमारी नीति क्या है? हमारी नीति उस शत्रु के विरुद्ध जल, थल और नभ में भीषण युद्ध चलाना है, जिसके पैशाचक कारनामों का संपूर्ण मानव इतिहास में कहीं उदाहरण नहीं है। आप पूछेंगे, हमारा उद्देश्य क्या है? हमारा उद्देश्य किसी भी मूल्य पर विजय प्राप्त करना है। बिना विजय प्राप्त किए हमारा जीना मुश्किल है।
हॉलैंड और बेल्जियम। चर्चिल के प्रधानमंत्री बनने के एक दिन पहले हिटलर का आक्रमण हॉलैंड और बेल्जियम पर भी शुरू हो गया था। इन दोनों देशों पर भी हिटलर ने ये दोषारोपण किया कि वे ब्रिटेन और फ्रांस से सहयोग करके अपनी तटस्थता को स्वयं भंग कर रहे हैं। अतः विवश होकर जर्मनी को उन पर आधिपत्य करना पड़ रहा है। 10 मई 1940 को प्रातःकाल जर्मनी की सेना हॉलैंड, बेल्जियम और लुक्सेमबर्ग में घुस गई। पाँच दिनों के अंदर हॉलैंड का काम तमाम हो गया और 14 मई को इस देश पर हिटलर का कब्जा हो गया। लुक्सेमबर्ग में तो आक्रमणकारियों का कहीं विरोध ही नहीं हुआ, पर बेल्जियम में जर्मन सेना को विरोध का सामना करना पड़ा। इस समय तक बेल्जियम को मदद देने के लिए ब्रिटेन और फ्रांस से सेना की कुछ टुकड़ियाँ पहुँच गई थी, लेकिन जर्मन विद्युत प्रहार के सामने उनकी एक न चली और 28 मई को बेल्जियम के राजा ने बेशर्त आत्मसमर्पण कर दिए। डनकर्क का शून्यन। बेल्जियम के पतन के बाद मित्र राष्ट्रों को एक बहुत बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ा। ब्रिटिश सेना के तीन लाख पैंतीस हज़ार सैनिक डनकर्क बंदरगाह के आसपास जर्मन सेना से घिर गए थे। जर्मन सेना के हाथों उनका पूर्ण विनाश निश्चित था। ब्रिटिश सरकार के सामने उनको वहाँ से हटाना सबसे बड़ी समस्या थी। सब तरह के जहाज़ और नाव इकट्ठे किए गए और दिन रात मेहनत करके तीन जून तक ब्रिटिश सेना को वहाँ से हटा दिया गया। डनकर्क का ये शून्यनकन इतिहास में डनकर्क के चमत्कार के नाम से प्रसिद्ध हो गया। पृष्ठ 436 फ्रांस पर आक्रमण। बेल्जियम पर आक्रमण करने का अर्थ ही ये था कि जर्मनी अब फ्रांस पर विद्युत प्रहार करने को तैयारी कर रहा है। इसलिए फ्रांस अपने बचाव की पूरी तैयारी करने लगा। 19 मार्च 1940 को ही दलादिए प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे चुका था और पाल रेना उसकी जगह पर आ गया था, पर दलादिए उसके मंत्रिमंडल में भी सुरक्षा मंत्री के पद पर बना रहा। दलादिए जनरल गामेली का बहुत बड़ा समर्थक था, पर जनरल गामेली से फ्रांस की रक्षा नहीं हो सकती थी। 18 मई को रेना ने अपने मंत्रिमंडल का पुनः संगठन किया। नवे मंत्रिमंडल में मार्शल पेंता को उसने उप प्रधानमंत्री और दिगाल को उप सुरक्षा मंत्री बनाया। अस्सी वर्ष का बूढ़ा मार्शल पेंता फ्रांस का एक बहुत बड़ा राजनीतिज्ञ था। दिगाल उस समय सेना का एक छोटा अफसर था, जो बहुत दिनों से कहता आ रहा था कि मैगिनो लाइन फ्रांस की सुरक्षा के लिए पर्याप्त नहीं है, पर उस समय किसी ने उसकी बातों पर ध्यान नहीं दिया। 19 मई को रैना ने जनरल गामेली को फ्रांस के प्रधान सेनापति के पद से हटाकर जनरल वेगा को उसकी जगह पर बहाल किया। वेगा प्रथम विश्व युद्ध में मार्शल फांच के मातहत प्रधान सैनिक अधिपति चीफ ऑफ़ स्टाफ का नाम कर चुका था, लेकिन उसकी उम्र 75 साल की हो चली थी और इस दृष्टिकोण से फ्रांस की रक्षा करने में वे असमर्थ था। इटली का युद्ध में प्रवेश।
5 जून 1940 को जर्मन बेहरमख्ट और तुतवाफे ने मिलजुल कर फ्रांस पर बिजली के वेग से आक्रमण शुरू कर दिए। जर्मन विद्युत प्रहार के सामने मैगिनो लाइन बालू की भीत की तरह गिर गया। फ्रांस की रक्षा करना असंभव था। हिटलर की सेना निर्विरोध आगे बढ़ती चली जा रही थी। फ्रांस का पलायन देखकर इटली ने भी 10 जून को उसके विरुद्ध युद्ध उद्घोषित कर दिया। इटली के युद्ध में प्रवेश करने से फ्रांस की स्थिति और नाजुक हो गई। पहले फ्रांस अपनी पूरी शक्ति के साथ केवल जर्मनी का ही मुकाबला करता, लेकिन अब उसको दो मोर्चों पर युद्ध करना पड़ा। फ्रांस का खात्मा। युद्ध में फ्रांस की हार अवश्यंभावी थी। सारे देश में बेचैनी फैली थी। फ्रांस की राजधानी पेरिस से हटा दी गई। 12 जून को वेगा ने कबूल कर लिया कि फ्रांस को बचाना अब संभव नहीं है। मार्शल पेंता उसके विचारों से सहमत था। उसने आत्मसमर्पण कर देने का विचार प्रकट किया, पर रैना इनसे सहमत नहीं हुआ। उसका कहना था कि फ्रांस का भाग्य उसके साथी राज्यों के साथ बंधा हुआ है और शत्रु से अलग संधि करना ठीक नहीं है, पर फ्रांस का पतन निश्चित था। 15 जून को रैना ने राष्ट्रपति रूजवेल्ट से मदद करने की अपील की, पर राष्ट्रपति अभी कुछ करने को तैयार नहीं हुए। अंत में लाचार होकर रैना ने पदत्याग कर दिया। मार्शल पेंता उसकी जगह पर प्रधानमंत्री बना। वे कट्टर प्रतिक्रियावादी था। उसने ये कहना शुरू किया कि कम्युनिस्ट लोग बलवा कर रहे हैं और फ्रांस को साम्यवाद से बचाने के लिए आवश्यक है कि वे आत्मसमर्पण कर दे। पेंता का ये दोषारोपण बिल्कुल गलत था। वास्तविक बात ये थी कि समूचे फ्रांस में साम्यवादी पार्टी ही एकमात्र ऐसी पार्टी थी जो नात्सियों से डटकर लोहा ले रही थी। फ्रांसीसी सरकार ने अनुरोध किया कि वे उसको संधियों के बंधन से मुक्त करके अलग संधि करने की स्वतंत्रता दे दे। 16 जून को चर्चिल ने फ्रांसीसी सरकार के नाम पर एक तार भेजा। उसने सुझाव दिया कि वे फ्रांस और ब्रिटेन का संघ बनाने के लिए तैयार है। फ्रांस अपनी नौसेना को तुरंत ब्रिटिश बंदरगाहों पर भेज दे। लेकिन फ्रांसीसी सरकार इस क्रांतिकारी सुझाव को मानने के लिए तैयार नहीं थी। इस प्रस्ताव को नामंजूर कर दिया गया। इसके बाद फ्रांस और जर्मनी अफसरों के बीच विराम संधि की वार्ताएँ चलने लगी। 22 जून को उसी जगह और उसी गाड़ी पर ये विराम संधि हुई, जहाँ 1918 में मार्शल फांच ने पराजित जर्मनी के साथ संधि की थी। समूचा फ्रांस जर्मनी के पैरों पर लौट रहा था। हिटलर पेरिस की गलियों का भ्रमण कर रहा था। पृष्ठ चार सौ सैंतीस। फ्रैंको जर्मन विराम संधि की शर्तों के अनुसार नात्सी सेना को स्विट्जरलैंड के उत्तर पश्चिम के फ्रांस के समूचे भूभाग पर अधिकार करने का अधिकार मिला। स्वायत्त शासन के अतिरिक्त फ्रांसीसियों के हाथ में शासन का कोई अधिकार नहीं रहा। फ्रांसीसी सेना निःशस्त्र कर दी गई और उनकी सभी सैनिक सामग्रियों पर जर्मनी ने अधिकार कर लिया।
इस प्रकार फ्रांस को अपने नौसैनिक बेड़ों को भी जर्मनी को समर्पित करना पड़ा। फ्रांस में स्थित जर्मनी सैनिकों का खर्च फ्रांसीसियों को देना पड़ा। सभी जर्मन युद्ध कैदी रिहा कर दिए गए और फ्रांसीसी युद्ध कैदियों को जर्मनी रवाना कर दिया गया। 24 जून को फ्रांस और इटली के बीच एक दूसरी विराम संधि हुई। इसके अनुसार फ्रांस के कुछ भूभाग पर इटली का आधिपत्य हो गया। फ्रांस का ये अपमानजनक आत्मसमर्पण फ्रांसीसी इतिहास में एक बहुत बड़ा काला धब्बा है, जो कभी धोया नहीं जा सकता है। जर्मनी फ्रांस का एक घृणित दुश्मन था। वर्षों के फ्रैंको जर्मनी संबंध को देखकर ये कहा जा सकता था कि समूचा फ्रांस मर मिटेगा, पर किसी भी हालत में वे जर्मनी के सामने हथियार नहीं डालेगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। तथाकथित बोल्शेविक खतरे से फ्रांस को बचाने के लिए फ्रांस के नेता हिटलर के पैरों पर गिर पड़े। ये उनके नैतिक पतन का घोतक था। वास्तव में जर्मन विद्युत प्रहार के कारण समूचे फ्रांसीसी राष्ट्र का नैतिक पतन हो चला था। हारने के बाद विसी नामक स्थान में मार्शल पेंता ने एक सरकार का संगठन किया। हर दृष्टि से ये सरकार जर्मनी की कठपुतली सरकार थी। पेंता की सरकार ने फ्रांस के तृतीय गणतंत्र का अंत करके अपना अधिनायकवादी शासन कायम किया। हिटलर के साथ सहयोग करना इस सरकार की नीति थी और साम्यवादियों को छोड़कर किसी ने इस सरकार का विरोध नहीं किया। उस समय समूचे फ्रांस में केवल एक ही व्यक्ति था जो पेंता की नीति का समर्थन करने को तैयार नहीं था, वे था दिगाल। जिस समय फ्रांस का पतन हो रहा था, उस समय वे एक सैनिक संदेश लेकर लंदन गया हुआ था। जब उसने सुना कि फ्रांस की सरकार आत्मसमर्पण करने जा रही है तो उसके गुस्से का ठिकाना नहीं रहा। वह जर्मनी के साथ किसी भी मूल्य पर युद्ध जारी रखना चाहता था। लंदन से उसने रेडियो पर बोलते हुए फ्रांसीसियों से युद्ध जारी रखने की अपील की। उसी जगह उसने एक फ्रांसीसी राष्ट्रीय समिति का संगठन किया। ब्रिटिश सरकार ने शीघ्र ही इस समिति की सभी स्वतंत्र फ्रांसीसियों का नेता स्वीकार कर लिया। जब तक युद्ध चलता रहा, तब तक वह राष्ट्रीय धैर्य और साहस का प्रतीक बना रहा और बहुत से फ्रांसीसियों को अपने पक्ष में करने में सफल रहा। ब्रिटेन की कठिनाई। फ्रांस की पराजय से ब्रिटेन की स्थिति डांवाडोल हो गई। उसके सभी सैनिक हथियार और जहाजी बेड़े जर्मनी को प्राप्त हो गए थे। ब्रिटेन के समक्ष एक बहुत बड़ी कठिनाई उपस्थित हो गई थी। अब संभावना इस बात की थी कि फ्रांस, इटली और जर्मनी के सामुद्रिक बेड़ा एक साथ मिलकर ब्रिटेन पर आक्रमण कर देंगे। चर्चिल इस खतरे को झेलने के लिए तैयार नहीं था, अतः उसने फ्रांसीसी बेड़ों को जहाँ तक संभव था बर्बाद करने का आदेश दे दिया। फ्रांस के विरुद्ध नाकेबंदी लागू कर दी गई। नाराज़ होकर पैंता सरकार ब्रिटेन के साथ कूटनीतिक संबंधों को तोड़ दिया। फ्रांस के पतन का एक परिणाम ये हुआ कि नात्सी खतरे ने अमेरिका के लोगों को सतर्क कर दिया। हिटलर ने अनेक तटस्थ यूरोपीय राज्यों पर कब्जा कर लिया था। अमेरिका भी एक तटस्थ राज्य था। इस हालत में असंख्य अमेरिकन अनुभव करने लगे कि हिटलर का खतरा उनके देश पर भी उपस्थित हो सकता है। अतः अमेरिका ने ब्रिटेन को मदद करने का निश्चय किया। बहुत तादाद में अमेरिकी युद्ध सामग्री, हवाई जहाज़, हथियार आदि जल्दी जल्दी ब्रिटेन पहुँचाए गए। कुछ ही समय में हिटलर प्रायः समूचे पश्चिम यूरोप का स्वामी बन गया था। उसकी आँखों का कांटा फ्रांस उसके कब्जे में था। वे पूरी तरह से वर्साय के अपमान का बदला ले चुका था। अब पश्चिमी यूरोप में उसकी केवल एक ही आकांक्षा थी, वे थी ब्रिटेन में स्वास्थ्य का झंडा फहराना। फ्रांस को पराजित करने के बाद ब्रिटेन पर आक्रमण करना एक तर्कसंगत सामरिक कदम था। पृष्ठ 438 ब्रिटेन का युद्ध। नात्सी विद्युत प्रहार से अभी तक ब्रिटेन का सबसे कम नुकसान पहुँचा था। इसमें कोई शक नहीं है कि हिटलर का उद्देश्य ब्रिटेन को पूरी तरह कुचल देना था। एक अन्य कारण से भी वे हिटलर से बड़ा रंज था। यूरोप के जिन जिन देशों पर हिटलर ने आधिपत्य जमा लिया था, उनके भागे हुए नेताओं ने लंदन में निष्कासित सरकारें गवर्नमेंट इन एग्जाइल का संगठन कर लिया था। ये सरकारें अपने अपने देश के नागरिकों के लिए आदेश निकालती थी और जर्मनी के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए अपने देशवासियों को भड़काती थी। हिटलर की योजना के अनुसार ब्रिटेन पर जर्मनी का आक्रमण 15 अगस्त 1940 से शुरू होने वाला था, लेकिन उसका अनुमान कुछ गलत हो गया। नात्सी नेताओं ने सोचा था कि फ्रांस की लड़ाई कुछ दिनों तक चलेगी। वे कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि अपूर्व शक्तिशाली फ्रांस इतनी जल्द हथियार डाल देगा। 22 जून को फ्रांस ने विराम संधि पर हस्ताक्षर कर दिए। अब ब्रिटेन पर हमला प्रारंभ करने के लिए 15 अगस्त तक ठहरना सामरिक दृष्टि से गलत काम होता। अतः हिटलर ने अपनी योजना में संशोधन किया और ब्रिटेन पर आक्रमण की तारीख 25 जुलाई 1940 निश्चित की गई। पीछे चलकर इस स्थिति को 15 सितंबर कर दिया गया। 22 जून और 15 सितंबर के बीच में भी बहुत दिन होते हैं। आधुनिक युद्ध में समय महत्वपूर्ण होता है और हिटलर ने देर लगाकर बहुत सा समय बेकार कर दिया। पर अनेक कारणों से वे लाचार था। सामुद्रिक बेड़े की कमी, आबोहवा की खराबी और जर्मन जासूस की निष्क्रियता के कारण हिटलर शीघ्रतापूर्वक कोई निर्णय नहीं कर सका। इसके अतिरिक्त हिटलर का अनुमान था कि नात्सी विद्युत प्रहार से डरकर ब्रिटेन स्वयमेव आत्मसमर्पण कर देगा, लेकिन चर्चिल अपने दृढ़ निश्चय पर डटा रहा। चौदह जुलाई को बोलते हुए कहा, यदि आक्रमणकारी ब्रिटेन में आए तो हम लोग चुपचाप हथियार नहीं डाल देंगे। हम लोग एक एक गाँव एक एक शहर की रक्षा करेंगे। लंदन का नाश हो जाए, वे राख में परिवर्तित हो जाए, लेकिन शत्रु के सामने हम झुकेंगे नहीं। ऐसी गंभीर स्थिति में कोई राष्ट्र इसी तरह अपनी स्वतंत्रता की रक्षा कर सकता है।
ब्रिटेन में लुफ्तवाफे का छिटपुट आक्रमण फ्रांस के पतन के तुरंत बाद ही शुरू हो गया था, पर 10 जुलाई के पहले ब्रिटेन का असल युद्ध प्रारंभ नहीं हुआ। उस दिन से ब्रिटेन पर गोलाबारी करने का काम नियमित रूप से शुरू हुआ। जर्मनी से प्रतिदिन सैकड़ों की संख्या में बमबाज रवाना होते और ब्रिटेन पर भारी बमबारी करके लौट आते। मार्शल गोरिंग स्वयं इस वायु युद्ध का संचालन कर रहा था। ब्रिटेन का शायद ही कोई ऐसा शहर हो जो जर्मनी गोलाबारी का शिकार नहीं हुआ हो। हज़ारों की संख्या में ब्रिटेन के नागरिक मौत के घाट उतार दिए गए। नागरिकों के घर, बच्चों के स्कूल, ऐतिहासिक भवन, खाद्यान्न गृह, नाविक अड्डे, हवाई अड्डे, सरकारी दफ्तर, संसद भवन, बकिंघम महल, चर्च, खेत, कल कारखाने इत्यादि सब के सब जर्मनी लुफ्तवाफे के लक्ष्य थे। इस संकट की घड़ी में ब्रिटिश वायुसेना ने बड़े धैर्य से काम किया। सितंबर से दिसंबर 1940 तक सहस्त्रों जर्मन हवाईबाजों ने ब्रिटेन पर आक्रमण किए। कहा जाता है कि इस अवधि में जर्मनी ने ब्रिटेन पर उन्नीस हज़ार बम गिराए, तैंतालीस हज़ार व्यक्तियों को मार डाला और पचास हज़ार व्यक्ति घायल किए गए। शाही वायुसेना ने डटकर जर्मनी लुफ्तवाफे का मुकाबला किया। इसने लगभग 5220 जहाज़ों को मार गिराया। इतनी बर्बादी और हत्याओं के बाद भी ब्रिटिश नागरिकों का धैर्य और साहस कायम रहा। फ्रांसीसियों की अपेक्षा उनका मनोबल काफ़ी ऊँचा था और शत्रु से डरने के बजाय उन्होंने डटकर मुकाबला किया। हिटलर भयभीत करके ब्रिटेन से आत्मसमर्पण नहीं करा सका। शाही वायुसेना की तत्परता तथा ब्रिटिश नागरिकों के उच्च मनोबल के सामने जर्मन बमबारों का अरमाडा कुछ न कर सका। लुफ्तवाफे की शक्ति और संख्या घटने लगी। हिटलर ने अनुभव किया कि तत्काल के लिए ब्रिटेन के युद्ध जारी रखना व्यर्थ है। 17 सितंबर को हिटलर ने ब्रिटेन पर आक्रमण को कुछ दिनों के लिए स्थगित कर देने की आज्ञा दे दी। इसके बाद से ब्रिटेन पर जर्मन वायु हमला केवल रात को ही होने लगा। अक्टूबर के अंत तक ये हमला भी मंद पड़ गया। हिटलर ने विचार किया कि ब्रिटेन पर कब्जा करने के पहले पूर्वी यूरोप को जर्मनी साम्राज्य के अंतर्गत सम्मिलित कर लिया जाए और तब सारे यूरोप की ताकत ब्रिटेन के खिलाफ लगाई जाए। बिना ऐसा किए ब्रिटेन पर आधिपत्य जमाना असंभव था। अतः ब्रिटेन पर स्वस्तिका फहराने का हिटलर का स्वप्न पूरा नहीं हो सका। पृष्ठ चार सौ उनतालीस। जर्मन वायुसेना का सफलतापूर्वक प्रतिरोध कर लेना ब्रिटेन की बहुत बड़ी कामयाबी थी। इसमें जर्मन ने भी गलती की थी। उसको ब्रिटेन के उन कारखानों पर बमबारी करना चाहिए था, जहाँ पर वायुयानों का उत्पादन होता था। पर गोरिंग ने ऐसा नहीं किया। उसने सोचा कि जिस तरीके से पोलैंड और फ्रांस पर कब्जा जमा लिया गया है, उसी तरीके से ब्रिटेन को भी पस्त कर दिया जा सकता है। जर्मनी को ब्रिटेन के युद्ध कारखानों का पता था, लेकिन वे अंग्रेज़ों को त्रस्त करके ही अपना काम निकाल लेना चाहते थे। इसलिए युद्ध कारखानों पर जोर शोर से बमबारी नहीं की गई। परिणाम ये हुआ कि ब्रिटेन की उत्पादन शक्ति बढ़ती गई और पीछे चलकर जर्मनी के लिए उसको दबाना असंभव हो गया। ब्रिटेन पर जर्मन आक्रमण को स्थगित करने के साथ साथ नात्सी विद्युत प्रहार का पहला अध्याय समाप्त हो गया था। इस छोटी सी अवधि में हिटलर समूचे पश्चिमी यूरोप का स्वामी बन चुका था। उत्तर में नॉर्वे से लेकर दक्षिण में स्पेनिश सीमा तक तृतीय रिहा का विस्तार हो चुका था। अब हिटलर की आकांक्षा पूर्वी यूरोप की तरफ़ हुई। उधर इटली भी युद्ध में शामिल हो चुका था। वे भी युद्ध से लाभ उठाना चाहता था। इस स्थिति में सोवियत संघ की हालत काफ़ी खराब थी। हिटलर की प्रगति को देखकर स्टालिन का दिल दहल रहा था। सामरिक स्थिति को ध्यान में रखकर अन्य क्षेत्रों में युद्ध की लपटों का फैलना अवश्यंभावी था। पश्चिम मोर्चों पर केवल युद्ध बंद हो गया, पर बाल्कान प्रायद्वीप, पूर्वी यूरोप, भूमध्य सागर के इर्द गिर्द भूभागों तथा पश्चिमी एशिया तुरंत ही लपटों में समा गया। बाल्कान प्रायद्वीप में युद्ध। पश्चिम में जर्मनी की इन सफलताओं को ध्यान में रखते हुए संघ को अपनी सुरक्षा के लिए कुछ करना आवश्यक था। अतएव 26 जून 1940 को सोवियत परराष्ट्र मंत्री मोलोतोव ने रोमानिया के समक्ष एक 24 घंटे की अंतिमेथम रखा, जिसमें बेसरेबिया और बुकोवीना के कुछ भूभागों की मांग की गई। रोमानिया की सरकार के सामने कोई चारा नहीं रहा, उसने तुरंत सोवियत मांगों को स्वीकार कर लिया और उपरोक्त दोनों प्रदेश सोवियत संघ में मिला लिए गए। अगस्त के महीने में बाल्टिक तटवर्ती देश इस्तोबिया, लेटविया और लिथुएनिया सोवियत संघ में सम्मिलित कर लिए गए। रोमानिया की भूमि पर हंगरी और बुल्गारिया भी आँख गड़ाए हुए थे। वे लोग भी रोमानिया की सीमांत पर अपनी फौज जमा करने लगे, पर हिटलर और मुसोलिनी बाल्कान क्षेत्र में इस तरह के किसी भी युद्ध के विरोधी थे। वे हंगरी और बुल्गारिया को अपने पक्ष में करना चाहते थे। 30 अगस्त 1940 को उपरोक्त तीन बाल्कान देशों को हिटलर ने वियना में एक सम्मेलन पर बुलाया और रोमानिया को बाध्य किया कि वे बुल्गारिया को दोब्रुजा और हंगरी का ट्रांसिल्वेनिया का प्रदेश दे दे। रोमानिया का राजा कैरोल इस पर बहुत नाखुश हुआ। हिटलर एक जर्मनी विरोधी राजा को कभी भी रोमानिया की गद्दी पर नहीं देखना चाहता था। अतः रोमानिया के फासिस्ट पार्टी को प्रोत्साहित करके केरोल को गद्दी से हटा दिया गया और उसकी जगह पर माइकेल रोमानिया का राजा बना। माइकेल का शासन पूर्णतया फासिस्टवादी था। उसकी विदेश नीति बर्लिन के इशारे पर निर्धारित होने लगी।
बाल्कान प्रायद्वीप में दूसरा आक्रमणकारी कदम मुसोलिनी के द्वारा उठाया गया और इस कदम का शिकार यूनान हुआ। 1923 के कोर्फू घटना के बाद से इटली को यूनान के खिलाफ शिकायत थी। 28 अक्टूबर 1940 को उसने यूनान पर हमला करने की आज्ञा दे दी, पर यूनान में विजय के बदले इटली को पराजय ही मिली। यूनानियों ने डटकर शत्रु का मुकाबला किया और मुसोलिनी की सेना को अपनी भूमि से मार गिराया। पृष्ठ 440 हिटलर इस समय तक सोवियत संघ पर आक्रमण करने का फैसला ले चुका था। इसके लिए वे बाल्कान प्रायद्वीप के देशों का समर्थन प्राप्त कर लेना चाहता था। 27 सितंबर 1940 को जर्मनी, इटली और जापान में एक त्रिदलीय समझौता हो चुका था। इस समझौते के अनुसार तीनों हस्ताक्षरकर्ताओं ने अपने अपने क्षेत्र में एक दूसरे के प्रभुत्व को स्वीकार कर लिया था। ये समझौता यूरोप में नई व्यवस्था और वृहत पूर्वी एशिया कायम करने की योजना थी। हंगरी और रोमानिया को इस समझौते के सिद्धांतों को मानने के लिए बाध्य किया गया और नवंबर 27, 1940 को इन देशों ने एक समझौता पर हस्ताक्षर करके इसको कबूल कर लिया। अब बुल्गारिया और युगोस्लाविया इस व्यवस्था से बाहर रह गए थे। हिटलर ने रोमानिया से अपनी सेना एकत्र करना शुरू कर दी। उसका ख्याल था कि सैनिक गतिविधि करके युगोस्लाविया और बुल्गारिया को डरा धमकाकर नात्सी व्यवस्था में शामिल कर लिया जा सकता है। बुल्गारिया हिटलर की धौस में आ गया। 1 मार्च 1941 को बुल्गारिया धुरी राष्ट्रों के साथ एक समझौता करके नई व्यवस्था में सम्मिलित हो गया। युगोस्लाविया कुछ समय के लिए प्रतिरोध करता रहा, पर बाद में वहाँ की सरकार ने भी अनुभव किया कि हिटलर का विरोध करना व्यर्थ है और 25 मार्च को जर्मनी के साथ एक समझौता करके सभी नात्सी मांगों को स्वीकार कर लिया। इस तरह का आत्मसमर्पण युगोस्लाविया के सैनिक अफसरों को पसंद नहीं आया। 27 मार्च को उन लोगों ने युगोस्लाविया की सरकार को उलटकर नई सरकार का संगठन किया और 25 मार्च के समझौते को अस्वीकार कर दिया। युगोस्लाविया की इस धृष्टता को हिटलर नहीं सह सकता था। 6 अप्रैल को उसने युगोस्लाविया पर आक्रमण कर दिया। 17 अप्रैल को युगोस्लाविया का अंत हो गया और वह जर्मनी साम्राज्य में मिला लिया गया। हिटलर युगोस्लाविया पर शांतिपूर्ण शासन नहीं कर सकता था। युगोस्लाव कम्युनिस्ट पार्टी के नेता जोसेफ ब्रीज, जो पीछे चलकर टीटो के नाम से प्रसिद्ध हुए, उसके नेतृत्व में युगोस्लाविया के अंदर एक बहुत बड़ा जर्मनी विरोधी आंदोलन शुरू हुआ। पहाड़ियों की लुक छिपकर वे लोग तब तक गुरिल्ला युद्ध चलाते रहे, जब तक हिटलर के एक एक सैनिक युगोस्लाविया को छोड़कर 1945 नहीं चले गए।
6 अप्रैल को ही हिटलर का प्रहार यूनान पर भी हुआ। ब्रिटेन ने यूनान की कुछ मदद भी दी, पर वे बहुत कम और बहुत देर से आई। यूनान जर्मनी वेहरमख्ट के प्रहार का प्रतिरोध नहीं कर सका। 27 अप्रैल 1941 को यूनान पूरी तरह परास्त कर दिया गया और वहाँ का राजा अपनी सरकार के साथ क्रीट भाग खड़ा हुआ। यूनान भी युगोस्लाविया की तरह जर्मन साम्राज्य का एक अंग बन गया। 20 मई को हिटलर ने क्रीट पर भी आक्रमण कर दिया। डनकर्क की तरह ब्रिटिश सेना को वहाँ से हटाना पड़ा और हिटलर ने आसानी से क्रीट पर अपना अधिकार जमा लिया। यूनान की सरकार इसके बाद क्रीट से भागकर मिस्र चली गई। सफलता हिटलर के पांव पर लौट रही थी। उसके साम्राज्य का अपूर्व विस्तार हो रहा था। संपूर्ण बाल्कान प्रायद्वीप उसके प्रत्यक्ष कब्जे में था। पश्चिम एशिया में युद्ध। द्वितीय विश्व युद्ध के सभी युद्धरत देश पश्चिम एशिया के सामरिक महत्व को समझते थे। इस क्षेत्र में सभी राज्यों के हित अलग अलग थे। स्वेज नहर ब्रिटेन के लिए जीवन रेखा के समान थी। पूर्वी एशिया और खासकर मिस्र की रक्षा करना ब्रिटेन के लिए उतना ही आवश्यक और महत्वपूर्ण था जितना स्वयं ब्रिटिश द्वीपपुंज की रक्षा। उधर मुसोलिनी के अपने अलग मंसूबे थे। बहुत दिनों से वे भूमध्य सागर को एक इटालियन झील के रूप में परिवर्तित करने का स्वप्न देख रहा था। विश्व युद्ध से लाभ उठाकर वे अपनी इस आकांक्षा की पूर्ति कर लेना चाहता था। इस इरादे को पूरा करने के लिए मिस्र पर अधिकार करना आवश्यक था। हिटलर भी अपने हित को ध्यान में रखकर पश्चिम एशिया के विविध देशों पर अपना प्रभाव जमाना चाहता था। मोसुल की तेल खानों और स्वेज नहर पर अधिकार जमाना उसके लिए भी जरूरी था। पृष्ठ 441। मित्र राष्ट्र समझ रहे थे कि पश्चिम एशिया पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने से हिटलर बाज नहीं आएगा। पश्चिम एशिया की स्थिति दिनों दिन नाजुक होती चली जा रही थी। सीरिया और लेबनान में फ्रांसीसी संरक्षण कायम था और वहां का फ्रांसीसी हाई कमिश्नर पैंता सरकार का समर्थक था, जो हिटलर के साथ सहयोग करने की नीति का अनुकरण कर रही थी। इराक में ब्रिटिश संरक्षणता थी। अप्रैल 1941 में वहां एक विद्रोह हो गया। वहां की ब्रिटिश समर्थ सरकार उलट दी गई और उसकी जगह पर एक ऐसी सरकार कायम हुई जिसका झुकाव जर्मनी की ओर था। ब्रिटेन के लिए ये एक खतरनाक बात थी। तुरंत ही गलपासा के सेनापतित्व में ट्रांस जॉर्डन से एक ब्रिटिश सेना भेजी गई। इराकी सरकार ने हिटलर से अपील की। हिटलर ने थोड़ी सहायता भी भेजी, पर उसके पहुंचने के पूर्व ही इराक पर ब्रिटेन का कब्जा हो गया। इसके बाद ब्रिटिश सेना ने सीरिया पर आक्रमण करके उस पर अपना आधिपत्य जमा लिया। इस तरह फिलिस्तीन, ट्रांस जॉर्डन, इराक, सीरिया और लेबनान पर ब्रिटेन का पूर्ण प्रभुत्व स्थापित रहा।
पश्चिम एशिया में केवल फारस ही एक ऐसा देश बचा रहा जो ब्रिटिश प्रभाव क्षेत्र में अभी तक नहीं आया। लेकिन जब हिटलर ने सोवियत संघ पर आक्रमण कर दिया और ब्रिटेन तथा रूस एक साथ मिलकर युद्ध लड़ने लगे, तब फारस पर अधिकार कर लेना भी बहुत ज़रूरी हो गया। उस स्थिति में ब्रिटेन और रूस की सम्मिलित सेना ने फारस पर आक्रमण करके उसको अपने हाथ में ले लिया। भूमध्य सागर का युद्ध। भूमध्य सागर में युद्ध का प्रारंभ मुसोलिनी की आक्रमणकारी नीति से प्रारंभ हुआ। हमला करके उसने सूडान, केन्या और ब्रिटिश सोमालीलैंड पर अधिकार कर लिया। पर इस क्षेत्र में ब्रिटेन की सैनिक तैयारी बहुत काफ़ी थी। 1941 के अंत होते होते ब्रिटेन सेना ने इस क्षेत्र में इटालियन प्रदेशों पर कब्जा कर लिया। इरिट्रिया और इटालियन सोमालीलैंड पर ब्रिटेन का कब्जा हो गया। अबिसीनिया से भी इटली को भाग जाना पड़ा। 1940 के नवंबर में इटली की सेना ने लीबिया से मिस्र पर आक्रमण करना शुरू किया और आठ मील तक वे मिस्र में घुस भी आई। लेकिन 15 दिसंबर से स्थिति ने पलटा खाना शुरू किया। सर आर्चीबाल्ड वेवेल ने इटालियन सेना को मिस्र से खदेड़ भगाया और आगे चलकर लीबिया पर भी अपना अधिकार जमा लिया। मुसोलिनी की हालत बहुत खराब थी। किसी भी युद्ध में उसको सफलता नहीं प्राप्त हो सकी। इधर उसके एक साथी को यूरोप में सब जगह विजय मिल रही थी। पूर्वी एशिया और भूमध्य सागर में इस तरह की पराजयों की क्षतिपूर्ति करने के लिए ही उसने अक्टूबर 1940 में यूनान पर हमला कर दिया था, पर वहाँ भी उसकी हार ही हुई। रूस और जर्मन युद्ध। रूस जर्मन संबंध। अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस के मास्को पैक्ट के द्वारा नात्सीवाद और साम्यवाद में जो गठबंधन हुआ था, उसका कोई स्थायी महत्व नहीं था। ये काम चलाऊ गठबंधन था, जिसको लेकर हिटलर को मोर्चों पर युद्ध से बचना चाहता था। स्टालिन भी यही मानता था कि इस संधि से सोवियत संघ कुछ दिनों के लिए हिटलर के आक्रमण से बचा रहेगा। इसके अतिरिक्त मास्को समझौते का कोई महत्व नहीं था। स्टालिन नात्सीवाद और हिटलर के उद्देश्यों से परिचित था। मीन कैंप के लेखक के विचारों का पता सबको था और स्टालिन भी भलीभांति जानता था कि हिटलर का अंतिम उद्देश्य सोवियत संघ और साम्यवादी व्यवस्था को पूर्णतया नष्ट करना है। अतएव मास्को समझौते पर दस्तखत हो जाने से ही बर्लिन और मास्को का मनमुटाव कम नहीं हो सका। दोनों मित्र एक दूसरे पर शक करते रहे और किसी ने एक दूसरे पर विश्वास नहीं किया। वास्तव में हिटलर पर विश्वास करना एक बेवकूफ़ी थी। इस समय के रूस जर्मन संबंध की तुलना हम 19वीं सदी के प्रथम दशक के फ्रैंको रूसी संबंध से और हिटलर की तुलना नेपोलियन से कर सकते हैं। 1807 में नेपोलियन और रूसी जार में तिलसित की संधि हुई थी, जिसके अनुसार ये तय हुआ कि पूर्वी यूरोप पर रूस का और पश्चिमी यूरोप पर फ्रांस का प्रभाव रहे। उन्नीस सौ उनतालीस के मास्को पैक्ट की गुप्त शर्तों द्वारा सोवियत संघ और जर्मनी में कुछ ऐसी ही बातें तय हुई थी। तिलसित संधि के बाद दोनों देश एक दूसरे पर शक करते थे। मास्को समझौता के बाद भी यही स्थिति थी। फ्रांस की आर्थिक मांगों के कारण जिसकी पूर्ति जार नहीं कर सकता था, तिलसित संधि का अंत होने लगा था। मास्को संधि के अंत होने के कारण भी यही था। तिलसित संधि तब रद्द की गई जब नेपोलियन युद्ध में ब्रिटेन को नहीं हरा सका। मास्को समझौता भी इस स्थिति में रद्द हुआ। यहाँ तक कि हिटलर ने नेपोलियन के तरीकों को ही अपने मास्को अभियान में अपनाया और नेपोलियन की तरह हिटलर भी रूस के द्वारा ही हराया गया। पृष्ठ 442 ऊपर कहा जा चुका है कि मास्को समझौता एक काम चलाऊ गठबंधन था और इसके फलस्वरूप सोवियत संघ तथा जर्मनी का पारस्परिक अविश्वास दूर नहीं हो सका। फ्रांस के पतन के बाद दोनों देशों में मनमुटाव बढ़ने लगा। ऐसे मित्र राष्ट्रों की पराजय से स्टालिन को आँसू बहाने की आवश्यकता नहीं थी। जिस तरह का बर्ताव लोग उसके साथ करते आ रहे थे, उससे उसको खुश ही होना चाहिए था। लेकिन हिटलर की आश्चर्यजनक सफलता से बड़ा चिंतित था। मेन कैंप का लेखक धीरे धीरे समूचे यूरोप का स्वामी बन रहा था और ये देखकर स्टालिन चैन की बांसुरी नहीं बजा सकता था। अतः हिटलर की भावी प्रहार से बचने के लिए वे तैयारी करने लगा। वे बात ठीक है कि मास्को समझौता द्वारा हिटलर ने बाल्टिक क्षेत्र को सोवियत प्रभावित क्षेत्र मान लिया था, पर जिस तरीके से इन क्षेत्रों को उस प्रभावित क्षेत्र में लाया गया, उससे हिटलर बहुत नाखुश था। बाल्टिक अड्डों पर सोवियत अधिकार, जर्मनी बासिंदों को वहाँ से निकाला जाना तथा सोवियत चीन युद्ध को देखकर हिटलर भीतर ही भीतर बहुत रंज हो रहा था। जिस समय फ्रांस का युद्ध जोरों पर चल रहा था, उस समय सोवियत संघ ने इस्तोनिया, लेटिविया और लिथुएनिया पर अपना कब्जा पूरा कर लिया था। फ्रांस के साथ विराम संधि होने के तुरंत बाद सोवियत संघ ने रोमानिया, बेसरेविया और बुकोविना भी छीन लिया था। उधर स्टालिन को जर्मनी से रंज होने के भी अनेक कारण थे। 19 अगस्त 1940 के वियना समझौते के द्वारा हिटलर ने रोमानिया के बहुत बड़े भूभाग को हंगरी और बुल्गारिया को दिलवाकर उन्हें अपना समर्थक बना लिया था। इसके बाद रोमानिया में एक ऐसी सरकार का संगठन कराया गया जो सब दृष्टि से नात्सियों का गुलाम था। स्टालिन इन घटनाओं को सोवियत सुरक्षा के लिए खतरनाक समझता था। जर्मनी और सोवियत संघ का संबंध दिनों दिन खराब होता जा रहा था। हिटलर ने स्टालिन को धोखा में रखने के लिए वार्ताओं का बहाना बनाकर मोलतोव को जर्मनी आने के लिए आमंत्रित किया। 12 से 14 नवंबर 1940 तक मोलोतोव बर्लिन में रहा। इन दिनों में उसका वहाँ काफ़ी स्वागत हुआ। प्रीतिभोजों और स्वागत समारोह में जर्मन रूस मित्रता पर आवश्यकता से अधिक भाषण हुए। हिटलर ने प्रस्ताव रखा कि सोवियत संघ, जर्मनी, इटली और जापान के साथ एक संधि कर लें। लेकिन प्रस्तावित संधि की शर्तें सोवियत संघ के मनो अनुकूल नहीं थी, इसलिए मोलोतोव ने इसको स्वीकार नहीं किया। 25 नवंबर को मास्को से एक पत्र बर्लिन आया, जिसमें उन शर्तों को स्पष्ट कर दिया गया जिनके आधार पर सोवियत सरकार जर्मनी, इटली और जापान से संधि करने को तैयार थी। इस समय तक जर्मनी के दृष्टिकोण से ब्रिटेन का युद्ध असफल हो चुका था और उसको स्थगित करने का निर्णय भी हो चुका था। नेपोलियन की तरह हिटलर ने यह तय कर लिया कि ब्रिटेन को हराने के पहले सोवियत संघ को हराया जाए और सिर्फ़ संपूर्ण यूरोप के साधनों को प्राप्त करके ब्रिटेन को हराया जाए। जिस समय वे मोलोतोव से वार्ताएँ कर रहा था, उसी समय वे अपने सैनिक अफसरों को सोवियत संघ पर चढ़ाई करने के लिए योजना तैयार करने का आदेश भी दे रहा था। मोलोतोव के मास्को लौटने के केवल दस दिनों के बाद ही हंगरी, रोमानिया और चेकोस्लोवाकिया में जर्मनी के इच्छा अनुसार एक समझौता हुआ। इस समझौते के फलस्वरूप ये देश जर्मन प्रभावित क्षेत्र में आ गए। ये सारी बातें सोवियत सुरक्षा की दृष्टि से अत्यंत खतरनाक थी। 17 जनवरी 1941 को मोलोतोव ने चेतावनी दी कि यदि नात्सी फौज बुल्गारिया में प्रवेश करेगी तो ये सोवियत हित के विरुद्ध होगा, पर हिटलर ने इस पर ध्यान नहीं दिया और मार्च में बुल्गारिया जर्मन प्रभावित क्षेत्र में सम्मिलित कर लिया गया। 4 अप्रैल मोलोतोव ने जर्मन सरकार को सूचित किया कि युगोस्लोवाकिया और सोवियत संघ में शीघ्र ही एक मैत्री और अनाक्रमण संधि होने वाली है और वे आशा करता है कि जर्मनी इस क्षेत्र में शांति बनाए रखने के कार्य में सहयोग देगा। लेकिन 6 अप्रैल में नात्सियों ने युगोस्लाविया पर हमला करके उसको जीत लिया। मोलोतोव ने इसको अत्यंत दुखद घटना कहा। सोवियत जर्मनी संबंध अब निश्चित ही बहुत खराब हो चुका था। पृष्ठ 443। जर्मनी की गतिविधियों को देखकर स्टालिन को अब इस बात पर संदेह ही नहीं रह गया कि जर्मनी का दूसरा शिकार सोवियत संघ ही होगा। अतः वे अपने देश की सुरक्षा की तैयारी करने लगा। सोवियत जर्मन सीमांत पर तथा कथित स्टालिन लाइन तैयार की गई, पर स्टालिन को भी दो मोर्चों पर युद्ध का भय था। जर्मनी के आक्रमण के साथ साथ सोवियत संघ पर जापान का आक्रमण भी हो सकता था। इसी समय जापान संयुक्त राज्य अमेरिका पर चढ़ाई करने की योजना बना रहा था। इस कार्य को शुरू करने के पहले यूरोपीय स्थिति का अध्ययन कर लेना ज़रूरी था। अतएव जापानी सरकार ने जापानी विदेश मंत्री मात्सुका को इस कार्य के लिए यूरोप भेजा। जब वे बर्लिन आया तो रिबनट्रॉप ने जापानी योजना का समर्थन किया, लेकिन उसने ये भी कह दिया कि अमेरिका के बदले यदि सिंगापुर पर जापान चढ़ाई करे तो वह ज़्यादा अच्छा रहेगा। रिबनट्रॉप ने जापानी विदेश मंत्री को ये संकेत भी दिया कि जर्मनी के साथ रूस का व्यवहार अच्छा नहीं हो रहा है।
मात्सुका बर्लिन से निष्कर्ष लेकर मास्को पहुँचा कि जर्मन सोवियत युद्ध अवश्यंभावी है। इस युद्ध का प्रभाव पूर्वी एशिया पर पड़े बिना नहीं रह सकता था। दूसरे शब्दों में, जर्मनी और सोवियत संघ के बीच युद्ध के फलस्वरूप जापान और सोवियत संघ में युद्ध भी हो सकता था। इस दशा में अमेरिका पर आक्रमण जापानी योजना में कठिनाइयाँ उपस्थित हो सकती थी, जिन कारणों से सोवियत संघ दो मोर्चों पर युद्ध से बचना चाहता था, उन्हीं कारणों से जापान भी दो मोर्चों पर युद्ध नहीं चाहता था। इस स्थिति में जापान और सोवियत संघ के बीच एक अनाक्रमण संधि का हो जाना कोई आश्चर्यजनक घटना नहीं थी। तेरह मार्च 1941 को सोवियत संघ और जापान के बीच जो संधि हुई, उसके पीछे यही रहस्य था। सोवियत दृष्टिकोण से पूर्व में इसका उतना ही महत्व था जितना महत्वपूर्ण उन्नीस सौ उनतालीस को मास्को पैक्ट पश्चिम में साबित हो चुका था। स्टालिन के कूटनीतिक जीवन की ये एक दूसरी महान सफलता थी। सोवियत संघ पर आक्रमण करने का निर्णय अगस्त 1940 को लिया जा चुका था और स्टालिन को पता चल गया था कि जनवरी 1941 के लगभग सोवियत संघ पर जर्मनी का विद्युत प्रहार होगा। हिटलर समूचे वेहरमाख्ट और लुफ्तवाफे को सोवियत सीमा पर सुसज्जित कर रहा था। उधर स्टालिन भी चुप नहीं बैठा रहा। स्टालिन लाइन को जल्दी जल्दी पूरा किया गया, युद्ध व्यवसाय में उत्पादन बढ़ा दिया गया। बड़े बड़े कल कारखानों को पश्चिमी सीमा से हटाकर यूराल की सुरक्षित प्रदेश में कायम किया गया और अंत में युद्ध की संभावना को ध्यान में रखकर मई 1941 में स्टालिन स्वयं सोवियत संघ का प्रधानमंत्री बन गया। पृष्ठ 444। इस समय तक सोवियत जर्मन सीमांत के दोनों तरफ़ सैनिक अभ्यास ज़ोर शोर से चलने लगे थे, लेकिन इन अभ्यासों को तरह तरह से छिपाने की कोशिश की जाती थी। सोवियत समाचार एजेंसी तास ने एक विज्ञप्ति प्रकाशित कराकर उन अफवाहों का खंडन किया, जिसके द्वारा ये प्रचार हो रहा था कि सोवियत संघ और जर्मनी के संबंध बिगड़ रहे हैं और उनमें युद्ध छिड़ने की संभावना पैदा हो गई है। पर उद्देश्यों को छिपाने के इन प्रयासों के बावजूद सभी लोग इस समय तक जान गए थे कि हिटलर सोवियत संघ पर प्रहार करने ही वाला है। मास्को स्थित ब्रिटिश राजदूत सर स्टेफर्ड क्रिप्स ने यहाँ तक भविष्यवाणी कर दी कि 22 जून को जर्मनी का आक्रमण होगा। वस्तुतः उसी दिन जर्मनी का आक्रमण शुरू भी हुआ। सोवियत संघ पर आक्रमण करने के पूर्व हिटलर ये चाहता था कि ब्रिटेन से जर्मनी का समझौता हो जाए। इस तरह के समझौते से जर्मनी का प्रत्यक्ष लाभ था। वे पश्चिमी मोर्चों पर निश्चित हो जाता और अपनी पूरी ताकत सोवियत संघ के विरुद्ध लगा सकता था।
ब्रिटेन में भी ऐसे बहुत व्यक्ति थे जो हिटलर के साथ समझौता करके शांति स्थापना करना चाहते थे। हैमिल्टन का ड्यूक इस विचार का बहुत बड़ा समर्थक था। जर्मनी नात्सी नेता रुडोल्फ हेस व्यक्तिगत रूप से ड्यूक के साथ बातचीत करना चाहता था। वे अकेले एक वायुयान से ब्रिटेन चल पड़ा और छतरी के सहारे ग्लासगो के निकट नीचे उतरा। पर ड्यूक के साथ संपर्क स्थापित करने के पूर्व ही वे पकड़ लिया गया और युद्ध कैदी बनाकर जेल में रख दिया गया। जर्मन की ये कूटनीति भी असफल रही। अमेरिकी रुख के कारण भी सोवियत संघ पर आक्रमण करने के लिए हिटलर को जल्दबाजी करनी पड़ी। अमेरिका में जर्मनी के विरुद्ध भावना बढ़ रही थी। 27 मई 1941 को राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने एक भाषण दिया, जिन्होंने तानाशाहों की भर्त्सना की और अमेरिकी जनता को युद्ध के लिए तैयार रहने का अनुरोध किया। हिटलर अमेरिकी जनता को एक ही तरीके से खुश कर सकता था। अमेरिकी शासकगण साम्यवाद का कट्टर विरोधी थे। यदि हिटलर साम्यवादी रूस पर आक्रमण कर देता है तो बहुत संभव था कि वे उसकी नीति का समर्थन करने लगे। शक्तिशाली अमेरिका को युद्ध में प्रवेश करने से रोकने के लिए साम्यवादी रूस पर तुरंत आक्रमण कर देना बहुत ज़रूरी था। 22 जून 1941 को इसी वातावरण में जर्मनी ने सोवियत संघ पर हमला कर दिया। युद्ध का पहला सोपान। ये वही विद्युत प्रहार था जिनका अनुभव यूरोप के अनेक देशों को हो चुका था। सोवियत संघ के पास कोई अंतिमेथम नहीं भेजा गया। हिटलर का विचार सोवियत संघ का पूर्ण विनाश करना था। यदि उसने अंतिमेथम दिया और स्टालिन ने उसे मान लिया, तब ये ध्येय कैसे पूरा किया जा सकता था? चुनौती देकर हिटलर ये जोखिम नहीं मोल लेना चाहता था। सोवियत फिन युद्ध को ध्यान में रखकर हिटलर का अनुमान था कि कुछ ही सप्ताह में सोवियत संघ घुटने टेक देगा। तीन तरह से जर्मन सेना सोवियत संघ में घुसी, एक लेनिनग्राड, दूसरा मास्को और तीसरा खारकोव। रोस्तोव और कोकेशस की ओर से हिटलर और रिबनट्रॉप ने इसको साम्यवाद के खिलाफ धर्म युद्ध बतलाया। इटली, रोमानिया, स्लोवाकिया, फिनलैंड और हंगरी ने भी रूस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। विसी फ्रांस और डेनमार्क ने मास्को से अपना कूटनीतिक संबंध विच्छेद कर लिया और साम्यवाद विरोधी स्वयंसेवक भर्ती करने लगे। हिटलर को मदद पहुँचाने के लिए फ्रांको ने भी एक सेना की टुकड़ी भेजी थी। इस प्रकार संपूर्ण फासिस्ट यूरोप का सम्मिलित रूप से सोवियत संघ पर हमला शुरू हुआ। वेहरमैक्ट का हमला इस बार जिस निर्दयता से और क्रूरता से हुआ, उतना पहले कभी नहीं हुआ था। सोवियत सेना और जनता ने जिस धैर्य और साहस से इसका मुकाबला किया, वे अद्वितीय था और संसार के इतिहास में इस तरह का दूसरा उदाहरण नहीं मिलता। बहुत दिनों से संसार को कहा जाता था कि बोल्शेविकों ने सोवियत जनता को कुचलकर गुलाम बना रखा है।
जब भी उन्हें मौका मिलेगा, वे साम्यवादी व्यवस्था के खिलाफ विद्रोह कर देंगे। यदि सोवियत जनता सचमुच में साम्यवादी व्यवस्था से घृणा करती तो स्टालिन के विरुद्ध विद्रोह करने का इससे बढ़कर अच्छा मौका नहीं मिल सकता था। लेकिन ज़बरदस्ती गुलाम बनाई गई सोवियत जनता ने कोई विद्रोह नहीं किया। हिटलर को समूचे सोवियत संघ में एक भी क्विलिंग या मार्शल पहनता नहीं मिला। ये सोवियत व्यवस्था की दृढ़ता का प्रमाण था। पृष्ठ 445 रूस पर जर्मन आक्रमण का प्रभाव अन्य देशों पर तत्काल पड़ा। चर्चिल ने कहा कि यद्यपि साम्यवाद के प्रति मेरे विचारों में कोई परिवर्तन नहीं आया है, फिर भी नात्सीवादी के विरोधी किसी भी देश की सहायता हम करेंगे। तेरह जुलाई 1941 को ब्रिटेन और सोवियत संघ में एक संधि हो गई। उसी महीने ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिनिधि मास्को पहुँचे। सोवियत संघ को मदद देने के प्रश्न पर विचार किया गया और ये तय हुआ कि व्लादिवोस्टक तथा फारस के रास्ते से सोवियत संघ को हर प्रकार से मदद दी जाए। फारस में जर्मनी का प्रभाव था, इस प्रभाव को खत्म करना बहुत आवश्यक था। अतः सितंबर में ब्रिटेन तथा सोवियत संघ की एक सम्मिलित फौज ने फ्रांस पर अधिकार कर लिया। सोवियत संघ की भूमि पर दोनों पक्षों में भीषण युद्ध चल रहा था। हिटलर का वेहरमख्ट आगे बढ़ता चला जा रहा था और रूसी सेना पीछे हटती जा रही थी। अक्टूबर के शुरू होते ही ऐसा प्रतीत होने लगा कि मास्को पर नात्सी कब्जा हो जाएगा। तीन अक्टूबर 1941 को हिटलर ने दावा किया कि शत्रु की कमर टूट चुकी है, वे फिर कभी उठकर खड़ा नहीं हो सकता। मास्को से सोवियत राजधानी क्यूवीसेव ले जाया गया, पर स्वयं स्टालिन ने मास्को छोड़ने से इनकार कर दिया। ऐसा प्रतीत होता था कि कुछ ही दिनों में सोवियत संघ का संसार से नामो निशान मिट जाएगा। अक्टूबर के प्रारंभिक दिनों में जर्मनी की विजय अवश्यंभावी प्रतीत होने लगी, लेकिन हिटलर का सुख स्वप्न नेपोलियन की तरह पूरा नहीं हो सका। नेपोलियन को तो क्रेमलिन के राजप्रसाद में सोने का मौका भी मिला था, लेकिन हिटलर को वे भी नसीब नहीं हुआ। अक्टूबर के पहले सप्ताह में रूसियों ने डटकर शत्रु का मुकाबला किया। इस समय तक जाड़ा पड़ना शुरू हो गया था। हिटलर का अनुमान था कि जाड़ा आने के पहले ही वे सोवियत संघ का काम तमाम कर देगा, इसलिए गर्म कपड़ों का पर्याप्त इंतज़ाम नहीं किया गया था। रूसी ठंडक में जर्मनी फौज का दिवाला निकलने लगा। रूसियों ने एक एक सड़क और एक एक कमरे में नात्सियों से लोहा लिया। उसके पैर उखड़ने लगे। युद्ध के इतिहास में इस तरह का युद्ध पहले कभी नहीं लड़ा गया था। अक्टूबर और नवंबर के बीच में वेरमैक्ट की प्रगति बिल्कुल रुक गई। नात्सी अफसरों ने ये दोषारोपण करना शुरू किया कि सोवियत सेना साम्यवाद के द्वारा बहुत क्रूर बना दी गई है। वे युद्ध नियम अनुसार नहीं लड़ रहे हैं। मार्क्सवाद के कारण उनका नैतिक पतन हो गया है कि वे डराए धमकाए नहीं जा सकते हैं और वे इतने नालायक बना दिए गए हैं कि अनुभव ही नहीं कर पाते कि वे वास्तव में हार गए हैं। अपनी पराजय पर पर्दा डालने के लिए जर्मनी द्वारा ये कहकर कि सामरिक दृष्टिकोण से सोवियत संघ खत्म हो गया।
8 दिसंबर 1941 को युद्ध का काम कुछ दिनों के लिए बंद कर दिया गया। हिटलर ने इस पराजय का गुस्सा अपने कुछ सैनिकों अफसरों पर निकाला। 1942 के प्रारंभ में सेना के कुछ अधिकारी पदच्युत कर दिए गए और वे स्वयं वेहरमैक्ट का प्रधान सेनापति बन गया। हिटलर की असफलता का प्रधान कारण बहुत अंशों में अमेरिकी की मदद थी। इसका बदला हिटलर ने पर्ल हार्बर में 11 दिसंबर 1941 को अमेरिका के विरुद्ध युद्ध घोषित करके लिया। रिहस्टॉग में बोलते हुए हिटलर ने कहा, रूजवेल्ट हमको लुटेरा कहता है, पर मैं उसके द्वारा अपमानित नहीं हो सकता। विल्सन की तरह मैं उसको भी पागल समझता हूँ। उसी दिन 26 सितंबर 1940 में त्रिदलीय समझौते के आधार पर जर्मनी, इटली और जापान के बीच एक दूसरा समझौता हुआ, जिसके अनुसार हस्ताक्षरकर्ताओं ने एक साथ मिलकर युद्ध लड़ने का और शत्रु से अलग संधि नहीं करने का वादा किए। पृष्ठ 446 अटलांटिक का युद्ध। जिस समय पूर्व में सोवियत संघ के साथ जर्मनी का युद्ध चल रहा था, उसी समय अटलांटिक महासागर में भी एक महत्वपूर्ण युद्ध चल रहा था। ये युद्ध मुख्यतः ब्रिटेन के साथ था और 3 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को ही शुरू हुआ। सोवियत संघ पर जर्मनी आक्रमण के कारण 1941 के मध्य में इस युद्ध ने उग्र रूप धारण कर लिया। हवाई युद्ध में जर्मन ब्रिटेन को नहीं हरा सका। सोवियत संघ पर आक्रमण करने के लिए उसको सभी लड़ाकू जहाजों को वापस बुलाना पड़ा। पर यदि ब्रिटेन हवाई हमले से नहीं पस्त किया जा सका तो वे दूसरे तरीकों से पस्त किया जा सकता था। युद्ध और खाद्य सामग्री के लिए ब्रिटेन विदेशों पर आश्रित था। इस समय तक उधार पट्टी बिल के अंतर्गत ब्रिटेन को अमेरिका से काफ़ी मदद मिल रही थी। इसी प्रकार उसके विश्वव्यापी साम्राज्य से बहुत बड़ी मात्रा में सामान पहुँच रहे थे। जर्मनी ने सोचा कि यदि पनडुब्बी जहाज़ों की मदद से सामान जाने वाले जहाज़ों को डुबो दिया जाए तो ब्रिटेन को कुछ भी नहीं मिलेगा और ऐसी हालत में वे घुटने टेक देगा। एक बार निर्णय कर लेने के बाद जर्मनी की पनडुब्बियों ने उन व्यापारिक जहाज़ों को डुबोना शुरू किया जो सामान लेकर ब्रिटेन जाते थे। इस क्रम में अमेरिका के बहुत से जहाज़ डुबा दिए गए। अमेरिका अभी तक युद्ध में तटस्थ था और नियम अनुसार वे किसी देश के साथ व्यापार कर सकता था, पर हिटलर अंतर्राष्ट्रीय नियमों का पालन करने वाला व्यक्ति नहीं था। अमेरिका के जहाज़ डुबाए जाते रहे, उसके फलस्वरूप जर्मनी और अमेरिका के संबंध खराब होने लगे। ऐसा लगने लगा कि प्रथम विश्व युद्ध की तरह इस बार भी अमेरिका युद्ध में सम्मिलित होने पर बाध्य किया जाएगा। अमेरिका ने जर्मनी के इस कार्रवाई का घोर विरोध किया। जर्मनी और इटली दोनों की वाणिज्य दूतावास बंद कर दिए गए। जर्मनी और इटली में भी अमेरिकी वाणिज्य दूतावास बंद कर दिए गए। ये स्पष्ट था कि अमेरिका ब्रिटेन को हर प्रकार से मदद करना चाहता था।
नात्सीवाद की प्रगति से अमेरिका को भी खतरा था। अमेरिका की जनता नात्सीवाद के खिलाफ थी, पर वे भी जानना चाहती थी कि नात्सीवाद की पराजय के बाद संसार में किस प्रकार की व्यवस्था कायम की जाएगी। वस्तुतः समस्त संसार इस बात को जानने के लिए उत्सुक था। इस स्थिति में 14 अगस्त 1941 में राष्ट्रपति रूजवेल्ट और प्रधानमंत्री चर्चिल अटलांटिक महासागर में मिले और युद्धोत्तर संसार की व्यवस्था पर एक विज्ञप्ति निकालें, जिसको अटलांटिक चार्टर कहते हैं। अटलांटिक चार्टर विल्सन के चौदह सूत्रों से बहुत कुछ मिलता जुलता था। इसमें आत्मनिर्णय के सिद्धांत, समुद्रों की स्वतंत्रता, निरस्त्रीकरण, विश्व शांति के लिए व्यवस्था, अंतर्राष्ट्रीय विधि का आदर इत्यादि बातों पर बल दिया गया था। अटलांटिक चार्टर के प्रकाशन के बाद जर्मनी और अमेरिका का संबंध और भी बिगड़ने लगा। जर्मन पनडुब्बियाँ प्रतिदिन अमेरिका के जहाज़ों से भिड़ जाती थी। इसके विरोध में संयुक्त राज्य अमेरिका कड़ी प्रतिरोधात्मक कार्रवाई करने लगा। ऐसा मालूम पड़ने लगा कि अटलांटिक में सैनिक कार्रवाइयों के कारण जर्मनी और अमेरिका के बीच युद्ध छिड़ जाएगा। युद्ध में अमेरिका का प्रवेश अवश्यंभावी हो गया, पर यह अटलांटिक के युद्ध के कारण उतना संभव नहीं हो सका जितना प्रशांत महासागर के युद्ध के कारण हुआ। वस्तुतः प्रशांत महासागर की घटनाओं के कारण ही अमेरिका द्वितीय युद्ध में प्रवेश कर सका। पृष्ठ चार सौ सैंतालीस। पूर्वी एशिया में युद्ध। जिस समय उधार पट्टा अधिनियम पास किया गया था, उस समय अमेरिका एक तटस्थ देश था। उसके युद्ध में प्रविष्ट होने के कारण पूर्वी एशिया में घटने वाली घटनाएँ और विशेषतया जापान के साथ उसके संबंध थे। 1941 में संबंध निरंतर कटु और कलहपूर्ण होते गए। 1 दिसंबर 1941 में जापान के विदेश मंत्री ने घोषणा की कि जापान की विदेश नीति त्रिशक्ति पैक्ट पर आश्रित रहेगी और दूसरे वर्ष के आरंभ में ये स्पष्ट हो गया कि जापान युद्ध में प्रविष्ट होने की तैयारी कर रहा है। जुलाई 1941 में उसने फ्रांस की विसी सरकार से फ्रेंच हिंदी चीन में अड्डे प्राप्त कर लिए थे। अक्टूबर तक उसने समस्त हिंद चीन को हड़प लिया था, यद्यपि संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ उसकी संधि वार्ता अब भी चल रही थी। संधि की ये वार्ता सहसा सात दिसंबर को समाप्त हो गई। बिना कोई चेतावनी दिए या युद्ध की घोषणा किए जापान ने हवाई द्वीप समूह में पर्ल हार्बर पर हवाई आक्रमण कर दिया और एक ही प्रहार में प्रशांत महासागर में अमेरिका की नौसैनिक सर्वोच्चता का अंत कर दिया। इसके तुरंत पश्चात जापान ने अमेरिका और ब्रिटेन के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। 11 दिसंबर को जर्मनी और इटली ने भी अमेरिका के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी थी।
पर्ल हार्बर पर आक्रमण के साथ ही जापान ने अपनी सेनाएँ थाईलैंड, श्याम और उत्तरी पूर्वी मलाया में भी उतार दी। दूसरे ही दिन थाईलैंड का प्रतिरोध समाप्त हो गया और जर्मनी की सेना को मलाया जाने के लिए निर्बाध मार्ग मिल गया। इसके अतिरिक्त प्रशांत महासागर में वेक द्वीप और ग्वास के अड्डे तथा फिलिपाइन द्वीप समूह के अधिकांश भाग पर भी जापान का कब्जा हो गया। यद्यपि फिलिपाइन में कोरेचिडोर पर अभी तक उसका अधिकार नहीं हुआ था। पूर्वी एशिया में मित्र राष्ट्रों की पराजय। 1941 से 42 इसके पश्चात आठ महीने तक पूर्वी एशिया में मित्र राष्ट्रों को लगातार एक के बाद दूसरी घटना का सामना करना पड़ा। 10 दिसंबर को ब्रिटेन में दो प्रसिद्ध युद्धपोत प्रिंस ऑफ़ वेल्स तथा रिपल्स वायु आक्रमण के द्वारा डुबा दिए गए। 27 फरवरी 1942 को मित्र राष्ट्रों की नौसेना, जो अब तक बहुत क्षीण हो चुकी थी और अधिक कमज़ोर कर दी गई, जब एक स्क्वाड्रन ने जावा के समुद्र में शक्तिशाली जापानी नौसेना का मुकाबला किया। तीन दिन युद्ध के पश्चात मित्र राष्ट्रों के बेड़े को, जिसमें पाँच क्रूजर और छह विध्वंसक थे, नष्ट कर दिए गए। इन विजयों के कारण प्रशांत महासागर तथा पूर्वी एशियाई समुद्र में जापान की सामुद्रिक शक्ति सर्वोच्च हो गई थी। वायु शक्ति के दृष्टिकोण से भी उसकी स्थिति सर्वोच्च थी। अपनी इस सर्वोच्च शक्ति का जापान ने ब्रिटेन, अमेरिका और हॉलैंड के अधीन प्रदेशों के विरुद्ध पूरा लाभ उठाया। हांगकांग में 25 दिसंबर 1941 को तथा डच ईस्ट इंडीज ने मार्च 1942 को आत्मसमर्पण कर दिया। मलाया में जापानी सेना ने बड़ी तीव्र प्रगति की, क्योंकि वे प्रतिरक्षा पंक्ति के पीछे निर्बाध रूप से उतरने में सफल हो गई। जनवरी के आरंभ में कुआलालंपुर पर कब्जा कर लिया। इस महीने के अंत तक जापानी सेना गेहोर में प्रविष्ट हो चुकी थी और ब्रिटिश सेना ने मलाया के मुख्य प्रदेश को पूर्णतया खाली कर दिया था। 15 फरवरी को सिंगापुर का पतन हुआ। मलाया पर विजय प्राप्त करने के पश्चात जापानी सेना ने बर्मा की ओर रुख किया, जहाँ पर मित्र राष्ट्रों की सेना के दृढ़ विरोध के सामने उसकी प्रगति धीमी पड़ गई थी। मित्र राष्ट्रों की ओर से इस समय अमेरिकी जनरल स्टीलवे के नेतृत्व में चीनी दस्ते भी युद्ध में भाग ले रहे थे। जनरल स्टीलवेल चीनी राष्ट्रपति चियांग काई शेक का अमेरिकी चीफ ऑफ़ स्टाफ था। जापानी सेना शीघ्र ही ब्रिटिश सेना को सितांग नदी के पार पीछे हट जाने को बाध्य करके वर्तमान की खाड़ी पर जा पहुँची। सात मार्च को रंगून और एक मई को मांडले खाली कर दिया गया और एक सप्ताह पश्चात जापानी सेना बंगाल की खाड़ी तक पहुँची। इस समय आशंका थी कि जापान भारतवर्ष पर भी आक्रमण करेगा, परंतु ऐसा नहीं हुआ। जापान की सेना बंगाल की खाड़ी पर पहुंचकर रुक गई, संभवतः मानसून के कारण और पिछले पाँच महीने में जीते हुए प्रदेश की व्यवस्था करने के लिए।
प्रशांत महासागर में भी जापान ने ऐसी ही गौरवपूर्ण विजय प्राप्त की थी। मार्च में उसने न्यू गिनी और सोलोमन द्वीप समूह पर सफल आक्रमण किया और 8 अप्रैल को अंतिम रूप से एडमिरल्टी द्वीप समूह में उतरने में सफल हो गई। अब तक उसने Burma, Dutch, East Indies, New Guinea और सोलोमन द्वीपों में अपनी शक्ति स्थापित कर ली थी और अब वे ऐसी स्थिति में थी कि न केवल भारतवर्ष पर अपितु ऑस्ट्रेलिया पर भी आक्रमण कर सकती थी। परंतु जापान अपने विकास की चरम सीमा तक पहुँच चुका था और अब मित्र राष्ट्रों ने यूरोपीय आवश्यकता के बावजूद प्रचुर मात्रा में सैनिक सहायता, जिसमें वायुयान भी सम्मिलित थे, पूर्वी एशिया की ओर भेजना आरंभ किया। भारतवर्ष को दक्षिण पूर्वी युद्ध क्षेत्र का हेडक्वार्टर बनाया गया। मई के आरंभ में कोरल समुद्रों के युद्ध में अमेरिकी विजय, जिसमें सोलोमन द्वीप समूह के निकट जल और नभ के युद्ध में जापान को प्रथम बार पराजय का मुँह देखना पड़ा। इसके एक महीने पश्चात अमेरिका ने जापान को दूसरी बार मिडवे द्वीप, मिडवे आइसलैंड के युद्ध में परास्त किया। इस युद्ध में जापान को 16 युद्धपोतों की हानि उठानी पड़ी, जिनमें चार वायुयान ले जाने वाला जहाज़ भी शामिल थे। अगस्त के आरंभ में अमेरिकी सेना सोलोमन द्वीपों के ग्वाडलकैनाल क्षेत्र में उतरने में सफल हो गई और इस वर्ष का अंत होते होते अन्य युद्ध क्षेत्रों की भांति पूर्वी एशिया में युद्ध के भाग्य ने पलटा खाया। पृष्ठ 448। एल अलमीन। उत्तरी अफ्रीका का शत्रु के पंजे से मुक्त करने के लिए योजना तैयार करने में मित्र राष्ट्रों से पूरे सात महीने अक्टूबर 1942 से लेकर उन्नीस सौ उनतालीस तक लगाए। एक प्रकार से इस योजना के तैयार करने में इससे भी अधिक समय लगा, क्योंकि ये योजना दिसंबर में चर्चिल की राष्ट्रपति रूजवेल्ट के साथ हुई वार्ता तथा उसके पश्चात छह महीने तक चलते रहे वाद विवाद का परिणाम था। इस समय जो निर्णय किए गए थे, उनको अगस्त 1942 में डिप्पे के कीमती हमले के पश्चात सुदृढ़ कर दिया गया था। ये निश्चय किया गया कि फ्रेंच उत्तरी अफ्रीका पर एंग्लो अमेरिकी संयुक्त आक्रमण किया जाए और उसी समय मिस्र से ब्रिटिश सेना पश्चिम की ओर कूच करे। जनरल आइसनहावर को उत्तरी अफ्रीका में और जनरल अलेक्जेंडर को मध्य पूर्व के कमांडर इन चीफ नियुक्त किया गया और जनरल मोंटगोमरी को ब्रिटिश आठवीं सेना का कमांडर नियुक्त किया गया। 23 अक्टूबर 1942 की रात को आठवीं सेना ने आक्रमण आरंभ किया। आठवीं सेना एल अलमीन पर मुख्य जर्मन रक्षा की पंक्ति में प्रविष्ट होने में सफल हो गई। इसका नेतृत्व रोमल के हाथ में था। रोमल ने प्रत्याक्रमण भी किया, परंतु इसको परास्त कर दिया गया।
12 नवंबर को ये सेना तोबरूक में प्रवेश कर दी गई। तीन सप्ताह से कुछ अधिक समय में रोमल को एक अधीला तक वापस हटने के लिए बाध्य होना पड़ा। इसके पश्चात तीन सप्ताह तक शांति रही और इस बीच में बेनगाजी नष्ट भ्रष्ट बंदरगाह के द्वारा युद्ध सामग्री के नए मार्ग की व्यवस्था करके फिर युद्ध आरंभ कर दिया गया। 14 दिसंबर को एल अधीला का पतन हो गया और शत्रु सेना को 250 मील पीछे हटकर बेरूत में पड़ाव डालने के लिए बाध्य होना पड़ा। जनवरी 1943 के आरंभ में उसको इस स्थान से पीछे हटना पड़ा और 23 जनवरी को ट्रिपोली को आठवीं सेना के सामने हथियार डालने पड़े। बयालीस दिनों में रोमल का सेना का 1350 मील तक पीछा किया गया। अब वे ट्यूनीशिया की सीमा के भीतर मरेत लाइन पर जा रहा था। मरेत लाइन वे क्षेत्र था जिसकी फ्रांसीसियों ने इटालियनों से रक्षा करने के लिए किलेबंदी की थी। 8 नवंबर को ब्रिटिश अमेरिकी सेना फ्रेंच उत्तरी अफ्रीका में कैसाब्लेंका, ओरान तथा एल्जियर्स के साथ निकट आकर उतरी। अल्जीरिया पर फ्रांसीसियों द्वारा थोड़ा सा विरोध किए जाने के पश्चात अधिकार हो गया। अल्जीरियस के पतन के कुछ समय पश्चात ही ओरान और कैसाब्लेंका का भी पतन हो गया। चार दिन के भीतर एल्जियर्स से पश्चिम की ओर लड़ाई सर्वथा समाप्त हो गई, परंतु मित्र राष्ट्रों को ये देखकर बड़ी निराशा हुई कि फ्रांसीसियों ने सहयोग के स्थान पर उनका विरोध किया। इसका कारण फ्रांसीसियों के आपसी व्यक्तित्व एवं राजनैतिक मतभेद थे। जनरल डिगाल और जनरल जिरीद में से किसी को भी पर्याप्त समर्थन प्राप्त नहीं था। एडमिरल दार्ला विसी सरकार का एक प्रभावशाली सदस्य तथा उत्तरी अफ्रीका में उसका प्रतिनिधि था। उसने मित्र राष्ट्रों के पक्ष में फ्रांसीसी सेना को इकट्ठा किया, परंतु उसके ऐसा करने का कारण अब तक पूर्णतया स्पष्ट नहीं है। दार्ला की हत्या कर दी गई, जिसके पश्चात जेरौद ने उसका स्थान ग्रहण किया। परंतु इस समय तक मुख्य उद्देश्य को प्राप्त किया जा चुका था और फ्रेंच दल का अधिकांश भाग मित्र सेना से आ मिला था। पृष्ठ चार सौ उनचास। मित्र सेनाओं के उत्तरी अफ्रीका में उतरने के उत्तर में जर्मनी ने केवल ट्यूनीशिया में अपनी सेनाएँ ही नहीं भेजी, अपितु अनधिकृत फ्रांस पर भी कब्जा कर लिया। 11 नवंबर को तूलो के अतिरिक्त समस्त अनधिकृत फ्रांस पर कब्जा कर लिया गया। दो सप्ताह पश्चात जर्मन सेना तूलो में फ्रेंच बेड़े पर कब्जा करने के उद्देश्य से प्रविष्ट हुई, परंतु उसने देखा कि स्वयं फ्रांसीसियों ने अपने बेड़ों को डुबो दिया है। उत्तरी अफ्रीका में मित्र राष्ट्रों की विजय। उत्तरी अफ्रीका में मित्र राष्ट्रों का मुख्य प्रतिरोध रोमल ने किया। पूर्व में मरैथ लाइन के पीछे जर्मन सेना के सामने ब्रिटिश आठवीं सेना तैनात थी और पश्चिम की ओर ब्रिटिश पहली सेना, अमेरिकी दूसरी कोर तथा जनरल जिरौद के नेतृत्व में फ्रेंच सैनिक उसको घेरे खड़े थे। फरवरी 1943 में सभी जर्मन सेनाओं ने पूरी शक्ति लगाकर दक्षिण ट्यूनीशिया पर मित्र सेना की पंक्ति को तोड़ने का प्रयत्न किया, परंतु कोई सफलता प्राप्त नहीं हो सकी।
इसी प्रकार मार्च के आरंभ में किया गया आक्रमण भी विफल रहा। इसके पश्चात 20 मार्च की रात को आठवीं सेना ने आक्रमण करके मरैथ लाइन को तोड़ दिया। 6 अप्रैल को इसने रोमल की दूसरी रक्षा पंक्ति को भी तोड़ डाला और दूसरे दिन दूसरी कोर के अमेरिकी सैनिक भी आठवीं सेना से आ मिले। उधर पश्चिम में भी मित्र सेना ने मार्च के अंत में आक्रमण करना आरंभ कर दिया था और अप्रैल के आरंभ में बिसर्टा से पश्चिम की ओर केप सेरोट पर अधिकार कर लिया। पाँच मई को अंतिम आक्रमण आरंभ हुआ और दो दिन पश्चात अमेरिकी दूसरी कोर विसर्टा में प्रविष्ट हो गई और ब्रिटिश सेना ने ट्यूनिश पर कब्जा कर लिया। एक सप्ताह में अफ्रीका स्थित सब धुरी सेनाओं ने हथियार डाल दिया। इस युद्ध में ढाई लाख जर्मन और इटालियन सैनिक बंदी बनाए गए और उनकी युद्ध सामग्री प्रचुर मात्रा में हाथ लगी। उत्तरी अफ्रीका की विजय तीन दृष्टिकोणों से महत्वपूर्ण थी। प्रथम, युद्ध क्षेत्र में पारस्परिक सहयोग के कारण एंग्लो अमेरिकी उद्देश्य की एकता को बल मिला। दूसरा, इस विजय के परिणाम स्वरूप फ्रेंच भूमि पर अंतरकालीन स्वतंत्र फ्रेंच शासन की स्थापना हुई तथा फ्रांस की सैनिक प्रतिष्ठा के पुनर्जन्म का आरंभ हुआ। तीसरा, उत्तरी अफ्रीका के युद्ध ने इटली की युद्ध करने की शक्ति तथा साहस को तोड़ दिया और ये मुसोलिनी की तानाशाही के पतन की भूमिका सिद्ध हुई। भूमध्य सागर का युद्ध। जनवरी 1943 में कैसाब्लैंका में ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल तथा अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट का एक सम्मेलन हुआ, जिसमें युद्ध का भावी कार्यक्रम निश्चित किया गया। परंतु इस कार्यक्रम को क्रिया रूप में परिणत करने से पहले भूमध्य सागर को साफ़ करना आवश्यक था, जिससे मित्र राष्ट्रों के जहाज़ स्वतंत्रता पूर्वक इसमें होकर आ जा सकें। वास्तव में भूमध्य सागर के लिए संघर्ष का कभी पूर्णतया परित्याग नहीं किया गया था, जैसा कि नवंबर 1940 में टोरंटो में इटालियन बेड़े पर ब्रिटिश वायुसेना के आक्रमण तथा मार्च 1941 में मातापान अंतरिप के निकट ब्रिटिश विजय से प्रकट है। एक महीने पश्चात एक कुमुक जो माल्टा के लिए अत्यंत आवश्यक सामान ले जा रही थी, तीन दिन तक शत्रु के साथ युद्ध करने के पश्चात अपने गंतव्य स्थान पर पहुँच सकी। मध्य पूर्व के लिए सामान ले जाने वाले जहाज़ों को इतनी भयंकर हानि सहन करनी पड़ती थी कि आखिरकार ब्रिटिश जहाज़ों को केप अंतरिप का चक्कर काटकर मध्य पूर्व को जाने के लिए बाध्य होना पड़ा। जुलाई 1943 के आरंभ में लैम्पेदुसा और पेंटेरोलिया नामक द्वीपों पर अधिकार करने के साथ भूमध्य सागर पर आक्रमण किया गया। ये टापू यद्यपि छोटे थे, परंतु इनकी किलेबंदी बड़ी सुदृढ़ ढंग से की गई थी। एक महीने पश्चात ब्रिटिश और अमेरिकी सेनाएँ सिसली में उतर गई। ब्रिटिश आठवीं सेना ने कनाडा के एक डिवीज़न के साथ इस टापू के पूर्वी किनारे पर आक्रमण किया और अमेरिका की सातवीं सेना ने पश्चिमी किनारे पर जर्मन सेनाएँ उत्तरी भाग में केंद्रित की गई और उन्होंने जाने वाले मार्ग को रोक दिया।
अमेरिकी सेना ने दो दिशा से आगे बढ़ना आरंभ कर दिया, पश्चिम में मार्शली की ओर तथा उत्तर में पार्लेमो की ओर, जिस पर 22 जुलाई को कब्जा कर लिया गया। आठवीं सेना ने आरंभ में तो बड़ा आश्चर्यजनक प्रगति की, परंतु बाद में उसको केटेनिया के मैदान में शत्रु के कठोर विरोध ने रोक दिया और अगस्त से पहले ब्रिटिश सेना इस मैदान में प्रविष्ट नहीं कर सकी। 17 अगस्त को मैसीना का पतन हो गया। पृष्ठ 450। मुसोलिनी का पतन। मैसीना के पतन से पहले इटली में नाटकीय घटनाएँ घटित हो रही थी। 2 जुलाई को मुसोलिनी ने त्यागपत्र दे दिया और उसके स्थान पर मार्शल बादोगेलियो को नियुक्त किया गया, जिससे मित्र राष्ट्रों के साथ संधि करने के उद्देश्यों से नई सरकार का निर्माण किया। मित्र राष्ट्रों के हाई कमांडर के साथ संधि की गुप्त बातचीत आरंभ की गई। मुसोलिनी को स्वयं उसकी पार्टी ने बंदी बना लिया था। बाद में जर्मनों ने उसको मुक्त कर दिया था, परंतु फिर उसको बंदी बना लिया गया। 28 अप्रैल 1945 को इटालियनों में उस पर अत्यंत अपमानजनक ढंग से अभियोग चलाकर उसका अंत कर दिया। 3 सितंबर 1943 को इटली ने युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर किया, परंतु पाँच दिनों तक इसकी घोषणा इसलिए नहीं की गई जिससे कि इस बीच में मित्र सेनाएँ इटली की मुख्य भूमि पर अपने पैर जमा ले। युद्ध विराम संधि की शर्तें इटली के लिए अत्यंत अपमानजनक थी। इटली को बिना शर्त आत्मसमर्पण करने, तुरंत युद्ध बंद कर देने, अपना समस्त बेड़ा तथा हवाई बेड़ा मित्र राष्ट्रों को देने तथा अपने सब सैनिक अड्डों का प्रयोग करने देने की गारंटी देने के लिए विवश होना पड़ा। 10 सितंबर को इटालियन बेड़ा माल्टा चला गया, परंतु यद्यपि इटालियन सशस्त्र सेना ने युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर होने से पहले ही लड़ना बंद कर दिया था, परंतु अभी तक इटली की भूमि पर जर्मन सेनाएँ शेष थी। 10 सितंबर को इन जर्मन सेनाओं ने रोम पर कब्जा कर लिया तथा इटली के एक बड़े भाग पर, विशेषकर उत्तर में जर्मन नियंत्रण स्थापित कर लिया गया। इन परिस्थितियों में मार्शल बादोग्लियो तथा उसकी सरकार भागकर मित्र राष्ट्रों के कैंप में पहुँची और उसने जर्मनों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की। इस प्रकार इटली ने मित्र पक्ष की ओर से जर्मनी के विरुद्ध युद्ध में भाग लेना आरंभ कर दिया। इटली का युद्ध। इटली में सर्वप्रथम ब्रिटिश सेना 3 सितंबर को रेगियो में उतरी। इसके छह दिन पश्चात अमेरिकी पांचवी सेना नेपल्स के दक्षिण में सरलेनो में सफलतापूर्वक उतर गई। जर्मनों ने अपने सैन्य बल को सरलेनो क्षेत्र में केंद्रित करके प्रत्याक्रमण कर दिया। बड़ी भयंकर लड़ाई हुई, परंतु अमेरिकी सेना अपने स्थान पर दृढ़ बना रहा। इस लड़ाई में अमेरिकी सेना की सहायता में युद्धपोत समुद्र के जर्मन सेना पर अग्नि वर्षा कर रहे थे। इतने ही में दक्षिण से ब्रिटिश सेना सहायता के लिए आ पहुँची और उसने जर्मनी सेना का दबाव को कम कर दिया।
दक्षिण में आठवीं सेना की टुकड़ियाँ पहले ही टोरंटो, ब्रिंडसी तथा बारी में प्रविष्ट हो चुकी थी। अब इस सेना के मुख्य भाग ने फोगिया के महत्वपूर्ण हवाई अड्डे पर कब्जा करने के विचार से सरलेनो से पूर्व की ओर बढ़ना आरंभ किया। ये इटली के युद्ध के प्रारंभिक दो महत्वपूर्ण लक्ष्यों में एक था। दूसरा महान लक्ष्य नेपल्स था, जिसने अमेरिका की पांचवी सेना के सामने पहली अक्टूबर को आत्मसमर्पण कर दिया। इसके पश्चात जर्मनी सेना पीछे वोल्टुनो नदी तक हट गई और पूर्व तथा पश्चिम में मित्र सेनाओं की प्रगति भी मंद पड़ गई। नवंबर में ब्रिटिश सेना सैनग्रो नदी के मार्ग पर अधिकार करने में सफल हो गई और इस वर्ष के अंत तक उसने मोरो नदी को पार कर लिया। पश्चिम में अमेरिकी सेना ने अक्टूबर के मध्य में वोल्टून नदी पार किया और जर्मनों को गैरी गलियानो के पीछे ढकेल दिया। इस समय जनरल आइसनहावर पश्चिमी यूरोप के आक्रमण की योजना का चार्ज लेने के लिए इंग्लैंड गया। उसके पीछे इटली में मित्र सेनाओं का कमांडर अलेक्जेंडर था। पृष्ठ चार सौ इक्यावन। अमेरिका की पांचवी सेना ने 1944 के आरंभ में पश्चिम के गतिरोध को तोड़ने का प्रयत्न किया। 20 जनवरी को मित्र सेनाओं ने गैरी गैलियानो नदी को पार किया और दो दिन पश्चात जर्मन सेना को पीछे से उसके आधार से पृथक कर देने के विचार से और उत्तर की ओर एनजीओ में मित्र सेनाओं को उतारा गया। इस कार्यवाही में केवल आंशिक सफलता मिली और German command field marshal Kesselring मित्र सेनाओं को आगे बढ़ने से रोकने में सफल हो गया। अगले महीने मित्र सेनाओं ने गैरी गैलियानो नदी के पूर्व की ओर कैसिनो को चारों ओर से घेरने वाले पहाड़ी क्षेत्र में एक बार फिर प्रयत्न किया, परंतु इसमें भी उनको असफल होना पड़ा और मई से पहले वे शत्रु की स्थिति को तोड़ने के लिए पर्याप्त रूप से शक्तिशाली हो सके। तब आठवीं सेना के मुख्य अंग को पश्चिम में अमेरिका की पांचवी सेना सहायता के लिए गुप्त रूप से भेजी गई और फिर आक्रमण आरंभ किया गया। इस बार मित्र सेनाएँ गैरी गैलियानो तथा रेपिडो नदी पार जर्मनी रक्षा पंक्ति को तोड़ने में सफल हो गई और एनजीओ से मित्र सैन्य दल से आ मिलने के पश्चात उन्होंने जर्मनी सेना को उत्तर की ओर बड़ी तेज़ी से खदेड़ना आरंभ किया। चार जून को पांचवी सेना के सामने रोम का पतन हुआ। दो दिन पश्चात मित्र सेना नारमंडी में उतर गई। इसके पश्चात प्रगति कुछ धीमी हो गई। जुलाई में सीना और लेगोन का तथा 11 अगस्त को फ्लोरेंस का पतन हुआ। सितंबर के आरंभ में दोनों विरोधी सेनाएँ जर्मन की दूसरी रक्षा पंक्ति गोथिक लाइन पर एक दूसरे के सामने खड़ी थी, जो उत्तरी एपेनाइंस में इटली के आर पार आर्नो नदी से रिमिनी तक फैली हुई थी। सितंबर के आरंभ में ही पीसा का पतन हो गया और 22 तारीख को रिमिनो का। दिसंबर के आरंभ में रेवेना पर कब्जा कर लिया गया, परंतु बुरे मौसम और कैसल रिड के योग्यतापूर्ण प्रतिरोध के कारण मित्र सेनाएँ बोलोगना पर अधिकार नहीं कर सकी।
इटली के युद्ध का अंतिम अध्याय प्रायद्वीप के दोनों ओर से आक्रमणों द्वारा 10 अप्रैल 1945 को खुला। बोलोग्ना ले लिया गया और उसके पश्चात स्पेजिया और जिनुआ भी। इस समय प्रतिरक्षा का सर्वथा अंत हो चुका था और जर्मनी सेना विशाल संख्या में आत्मसमर्पण करने के लिए बाध्य हुई। इसके अतिरिक्त इटालियन देशभक्त उत्तर के औद्योगिक नगरों पर अधिकार कर रहे थे। 29 अप्रैल को दो जर्मन अफसर ने फ़ील्ड मार्शल अलेक्जेंडर के हेडक्वार्टर पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किया, जिसमें इटली में स्थित जर्मन सेना को बिना शर्त आत्मसमर्पण करने के लिए बाध्य होना पड़ा। इस समझौते के अनुसार इटली में लड़ने वाली समस्त जर्मन सेना ने 2 मई को हथियार डाल दिया। जर्मनी की पराजय। स्टालिनग्राड का युद्ध। 1942 के ग्रीष्म में हिटलर ने सोवियत संघ पर अपना दूसरा धावा किया था। इस बार धुरी राष्ट्रों की 240 टुकड़ियाँ सोवियत संघ के विरुद्ध लगाई गई। हिटलर का ख्याल था कि इस बार सोवियत संघ में घुसकर वोल्गा नदी तक बढ़ जाया जाए और काकेशस की तेल खानों पर आधिपत्य कर लिया जाए। अगस्त 1942 तक नात्सी वेहरमख्ट तीव्र गति से आगे बढ़ती गई और चारों तरफ़ से स्टालिनग्राड को भी घेर लिया। स्टालिनग्राड की रक्षा सोवियत संघ के जीवन मरण का प्रश्न था, अतः किसी भी मूल्य पर इसकी रक्षा ज़रूरी थी। स्टालिनग्राड को बचाने और उस पर आधिपत्य जमाने के लिए जर्मनी और सोवियत संघ के बीच जो युद्ध हुआ, वे युद्ध के इतिहास में अद्वितीय है। रूस में इस युद्ध को इतिहास का सबसे महान युद्ध कहा जाता है। 23 अगस्त 1942 को जर्मन सेना ने स्टालिनग्राड को घेर लिया था। जर्मन सेना की संख्या तीन लाख चालीस हज़ार थी और जनरल वान पॉलिस इसका सेनापतित्व कर रहा था। स्टालिनग्राड का युद्ध सितंबर से नवंबर तीन महीनों तक चला। सितंबर के प्रारंभ में हिटलर ने कहा है कि हम लोग स्टालिनग्राड पर हमला कर रहे हैं और इसको वे जीत कर ही दम लेंगे, लेकिन उसका ये स्वप्न कभी पूरा नहीं हुआ। स्टालिनग्राड को बचाने के लिए एक एक सोवियत बच्चा अपने घर से निकल पड़ा। ये उनके जीवन मरण का प्रश्न था। महीनों तक जर्मनी लुफ्तावाफे स्टालिनग्राड पर बम गिराते रहे और वेहरमख्ट आगे बढ़ती रही, लेकिन सोवियत सेना ने डटकर मुकाबला किया। प्रत्येक खंड, प्रत्येक गली, प्रत्येक घर और यहाँ तक कि प्रत्येक कमरे में उन्होंने शत्रुओं का मुकाबला किया। स्टालिनग्राड में महीनों तक आग लगी रही, सैकड़ों युवक मौत के घाट उतार दिए गए, पर सोवियत बहादुरों ने हथियार नहीं डाले। पचास दिनों की लड़ाई में उन्होंने एक लाख अस्सी हज़ार जर्मनों को मार डाला और जर्मनी के लगभग तेरह सौ हवाई बेड़े मार गिराए। इसी समय तक शरद ऋतु आ चुकी थी। मौसम से लाभ उठाकर लाल सेना शत्रु को पीछे हटाने की तैयारी करने लगी।
मार्शल पॉलिस ने हिटलर को पीछे हट जाने की अनुमति मांगी, पर उसका हुक्म हुआ कि वे डटा रहे और स्टालिनग्राड को जीतकर ही वापस आए। इस समय तक सोवियत सेना तैयार हो चुकी थी। इसका नेतृत्व सोवियत संघ के योग्यतम सेनापति कर रहे थे। मार्शल ज़ुकोव, रोकोसोवस्की, भैसुसिन जैसे सेना नायक सोवियत सेना का संचालन कर रहे थे। स्वयं स्टालिन सबकी निगरानी कर रहा था। इन लोगों ने वेहरमख्ट को दो तरफ़ से घेर लिया। मार्शल पॉलिस इसका जवाब देने में असमर्थ था। घिर जाने के कारण वे अपनी सेना के साथ भाग भी नहीं सकता था। अतएव अधिक दिनों तक वे युद्ध में नहीं टिक सका। 2 फरवरी 1943 को उसने आत्मसमर्पण कर दिया। स्टालिनग्राड का युद्ध समाप्त हो गया। हिटलर को पहली बार महत्वपूर्ण पराजय का अनुभव हुआ। पृष्ठ चार सौ बावन। स्टालिनग्राड का युद्ध द्वितीय विश्व युद्ध का वर्तन बिंदु है। हिटलर के वेहरमख्ट का बहुत हिस्सा सोवियत संघ के कब्जे में था। उसके सैनिक अब सोवियत संघ के युद्ध कैदी थे। ये जर्मनी की एक बहुत बड़ी पराजय थी और इसके बाद से उसकी अंतिम पराजय निश्चित हो गई। इन्हीं कारणों से स्टालिनग्राड की बर्डुन के युद्ध से तुलना की जाती है। सोवियत जनता और सोवियत सेना के सैनिकों ने अपूर्व वीरता का प्रदर्शन करके केवल स्टालिनग्राड को ही नहीं बचाया, बल्कि संयुक्त राष्ट्र की विजय को भी निश्चित कर दिया। यदि स्टालिनग्राड का युद्ध सोवियत संघ हार गया रहता तो आज विश्व का इतिहास कुछ दूसरा ही होता। स्टालिनग्राड के युद्ध के बाद सोवियत सेना आगे ही बढ़ती गई। 1943 के खत्म होते होते संपूर्ण सोवियत भूमि जर्मन आक्रमणकारियों से मुक्त हो गई और सोवियत सेना आगे बढ़ने लगी। जनवरी 1944 में वे पूर्व पोलैंड पहुँच गई। अप्रैल में रोमानिया और इसके बाद फिनलैंड और बुल्गारिया में पहुँचते भी देर न लगी। सोवियत सेना पूर्वी यूरोप को उसी तरह रौंदने लगी जिस प्रकार तीन वर्ष पूर्व नात्सी सेना ने रौंदा था। प्रत्येक स्थान पर सोवियत संघ की विजय होती रही। बाल्टिक क्षेत्र के संपूर्ण देशों को नात्सीवाद से मुक्त करके सोवियत सेना जनवरी 1945 में पोलैंड पर आक्रमण करने की तैयारी करने लगी। इस आक्रमण का अंत बर्लिन पर आधिपत्य के बाद ही हुआ। पश्चिमी मोर्चा। जिस दिन जर्मनी ने सोवियत संघ पर अपना पहला आक्रमण किया था, उसी दिन से स्टालिन अपने साथी राज्यों से पश्चिम में एक दूसरा मोर्चा खोलने का अनुरोध कर रहा था। सोवियत संघ पर से युद्ध का भार कम करने के लिए ये आवश्यक था। अमेरिका स्टालिन के विचार से सहमत था, पर चर्चिल का दूसरा ही अनुमान था। उसका विचार था कि जर्मनी पर पश्चिम की तरफ़ से नहीं, बल्कि पूर्व की ओर से बाल्कान प्रायद्वीप की तरफ़ से हमला किया जाए। उसका ख्याल ये था कि पूर्व से जर्मनी पर आक्रमण करने से बाल्कान प्रायद्वीप पर सोवियत संघ का अधिकार नहीं हो सकेगा। वे एक ही युद्ध में सामरिक दृष्टि से जर्मनी को तथा कूटनीतिक दृष्टि से सोवियत संघ को हराना चाहता था।
बाल्कान प्रायद्वीप की तरफ़ से हिटलर पर आक्रमण करने के लिए ये आवश्यक था कि भूमध्य सागर पर अंग्रेज़ों और अमेरिकियों का पूर्ण कब्जा हो जाए। इसके लिए अफ्रीका में धुरी राष्ट्रों को हराना आवश्यक था। अतः चर्चिल ने पहले उत्तरी अफ्रीका को फासिस्टों से मुक्त करने का प्रस्ताव किया और रूजवेल्ट भी इस विचार से सहमत हो गया। इस कारण पश्चिम से दूसरा मोर्चा 1943 के पहले कायम नहीं हो सका। ब्रिटेन और अमेरिका उत्तरी अफ्रीका तथा इटली के युद्ध में व्यस्त रहे। इन दोनों क्षेत्रों में उनकी विजय तो हुई, पर वे बाल्कान प्रायद्वीप की तरफ़ से जर्मनी पर आक्रमण करने में सफल नहीं हो सके। जर्मन आक्रमणकारियों से छुड़ाकर उसने बाल्कान के प्रत्येक देश को जीतना शुरू किया। पृष्ठ चार सौ तिरपन। पश्चिम में दूसरा मोर्चा खुलने में विलंब कुछ अवश्य हो गया, पर अप्रैल 1941 में ही ये निर्णय कर लिया गया कि जर्मनी के विरुद्ध एक दूसरा मोर्चा खोला जाएगा। दिसंबर 1943 में इसकी तैयारी होने लगी। अफ्रीका में विजय प्राप्त करने के बाद जनरल आइसनहावर यूरोपीय कमान का सर्वोच्च सेनापति हुआ। पूरी तैयारी कर लेने के बाद 6 जून 1944 को दूसरा मोर्चा बाजाप्ता खोल दिया गया। हिटलर को अब दो मोर्चों पर युद्ध करना था। फ्रांस में जर्मनी की पराजय। जुलाई में जनरल पैटन के नेतृत्व में एक अमेरिकी सेना जर्मन लाइन को तोड़कर सेंटलो और एवेरंशन पर कब्जा करने में सफल हो गई। 10 अगस्त को नाट्स का पतन हुआ और एक सप्ताह पश्चात पैटन की सेना चार्ट्रेज, आरलियंस और शैटोडून को मुक्त करती हुई ड्रगसजा पहुँची। इस बीच नॉर्मंडी के युद्ध में मित्र राष्ट्रों की विजय होनी आरंभ हो गई। जब जर्मनों ने मार्टेन के निकट प्रत्याक्रमण किया तो जनरल मांट गोमरी ने अमेरिकी सेना के एक भाग को उत्तरी की ओर घुसकर ब्रिटिश और कनाडियन सेना से जा मिलने का आदेश दिया। परिणाम स्वरूप जर्मन सैनिक एक बड़ी संख्या में फैले क्षेत्र में घिर गए। जर्मनों ने अपने इन घिरे हुए सैनिक में से कुछ को निकालने का प्रयत्न किया, परंतु जान और माल का भयंकर मूल्य चुकाना पड़ा। मित्र सेना ने जर्मनी की आठ पैदल डिवीज़न और दो पेंजर डिवीजनों को बंदी बना लिया। अगस्त में जनरल पैंटन की सेना पेरिस से नीचे सीन नदी पर मांटेज में जा पहुँची। ब्रिटिश सेना सीन नदी को पार कर तेज़ी से सोम की ओर अग्रसर हुई। पेरिस के अंदर काम करने वाले फ्रेंच प्रतिरोध आंदोलन के सदस्यों ने तीन तारीख को पेरिस को मुक्त कर लिया और दो दिन पश्चात इस विजय को पूर्ण करने के लिए जनरल लेक्लर्क की बख्तरबंद डिवीज़न आ पहुँची। उसी दिन जनरल दिगाल ने भी फ्रांस की राजधानी पेरिस में प्रवेश किया। लगभग उसी समय जब मित्र सेनाएँ सीन नदी को पार कर रही थी, तूलो और नीस के बीच फ्रांसीसी रिवीरा में मित्र राष्ट्रों ने अपनी सेनाएँ उतारी। शत्रु की ओर से कोई कठोर प्रतिरोध नहीं हुआ और फ्रांसीसी अमेरिकन सेना अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने तथा जर्मनी सेना का पीछा करने में सफल हुई।
कुछ ही दिनों में तूलो और मार्शे लिज पर कब्जा हो गया। अगस्त के अंत तक अमेरिका की सातवीं सेना ने वालेंस पर 3 सितंबर को फ्रांसीसी और अमेरिकी सैनिक ने लिनोन्स पर तथा कुछ दिन पश्चात बीसन कान पर अधिकार कर लिया। सितंबर के मध्य तक अटलांटिक के बंदरगाहों और एल्सिस लॉरेन के अतिरिक्त अधिकांश फ्रांस मुक्त कर लिया गया था और मित्र सेनाएँ बेल्जियम होकर हॉलैंड की ओर बड़ी तेज़ी से बढ़ रही थी। इससे कुछ ही पहले जनरल आइसनहावर को फ्रांस में समस्त थल सेना का सर्वोच्च सेना अध्यक्ष बना दिया गया था। मॉन्टगोमरी, जो अब फ़ील्ड मार्शल बन चुका था, ब्रिटिश 21वीं सेना का और जनरल ब्रैडले अमेरिका की बारहवीं सेना का कमांडर नियुक्त किया गया था। पृष्ठ चार सौ चौवन। नॉर्मंडी में विजय प्राप्त करने के पश्चात ब्रिटेन और कनाडा की सेनाओं ने आमिन्स पर कब्जा करके सोम नदी को पार किया तथा अर्रास पर अधिकार करके बेल्जियम की सीमा को पार किया और तीसरी और चौथी सितंबर को क्रमशः ब्रुसेल्स तथा तामूर को मुक्त करके ब्रिटिश सेना ने अल्बर्ट नहर को पार कर लिया था और दूसरे सप्ताह एस्कॉट नहर तथा डच सीमा तक जा पहुँची थी। अब उसके और जर्मनी सीमा के बीच मास नदी तथा लोअर राइन नदी थी और यहाँ पर जर्मनों ने अपना अंतिम मोर्चा लगाने का दृढ़ निश्चय किया था। इन दोनों नदियों को पार करने तथा सीगफ्रीड लाइन से आगे निकल जाने के विचार से मित्र राष्ट्रों ने वायुयानों से दक्षिण पूर्वी हॉलैंड में सेना उतारी। परंतु इस प्रयत्न में मित्र राष्ट्रों को सफलता प्राप्त न हो सकी, क्योंकि आनहेम में नदी पर जो किलेबंदी की गई थी, वे शत्रु के प्रतिरोध का सामना नहीं कर सकी। यद्यपि वाल नदी पर की गई किलेबंदी का सामना करने में सफल हुई। अक्टूबर के अंत तक यूरोप पर किए गए आक्रमण का पहला अध्याय समाप्त हो चुका था। इस काल में फ्रांस, बेल्जियम और लुक्समबर्ग होकर जर्मनी की सीमा तक मित्र राष्ट्रों की सेना को रसद पहुँचाने का काम अत्यंत महत्वपूर्ण सफलता थी। जनरल आइसनहावर ने लिखा है कि इसने रूसी जनरलों को भी अत्यधिक प्रभावित किया था, परंतु चार महीने की तीव्र प्रगति के पश्चात रसद के रास्तों पर शत्रु का दबाव अनुभव होने लगा था और पेट्रोल तथा गोला बारूद की कमी के कारण प्रगति मंद पड़ गई। परंतु इस अवधि में ब्रिटिश सेना ने दक्षिणी हॉलैंड को मुक्त कर दिया था। फ्रांसीसी सेना मुल्होसेन पर राइन नदी तक पहुँच चुकी थी और अमेरिकियों ने स्ट्रासबर्ग पर कब्जा करके जर्मन सीमा को पार कर लिया था तथा सार की ओर तेज़ी से बढ़ रही थी। रूस का पूर्व में आक्रमण। वास्तव में 1944 में जर्मनी को अपने घर में ही दो मोर्चों पर लड़ना पड़ रहा था। पश्चिम में जब एंग्लो अमेरिकी सेना ने आक्रमण किया, उसी समय रूसी सेना ने भी बढ़ना आरंभ कर दिया था।
जून के आरंभ में रूसी सेना ने कैरेलियन थल डमरू मध्य को पार किया और फिनलैंड की प्रसिद्ध मैनरहीम लाइन को तोड़कर विवाग्र पर कब्जा कर लिया। इससे उत्तर में लेडोगा और ओनेगा झीलों के बीच भी रूसियों ने सफलतापूर्वक आक्रमण किया। अगस्त का अंत होने से पहले ही फिन लोग युद्ध बंद करने के लिए बाध्य हुए। 19 सितंबर को युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर हुए, जिसके अनुसार फिन लोगों ने उन्नीस सौ उनचास में निर्धारित सीमा के अंदर लौटा जाना, रूस को पेटसामो प्रदान करना तथा 30 करोड़ पौंड हर्जाना देना स्वीकार किया। रूस ने होंगो प्रायद्वीप पर अपने पहले दावे का परित्याग कर दिया। रूस की उपर्युक्त प्रगति के समानांतर श्वेत रूस के मोर्चों पर भी ऐसी ही प्रगति जारी थी, जहाँ पर जून का अंत होने से पहले ही आक्रमण आरंभ किया गया था। वाइटेब्स का 26 जून को पतन हुआ और जर्मन सेना की पाँच डिवीज़न सेना घेर लिए गए, जो या तो मार डाले गए या आत्मसमर्पण करने के लिए बाध्य किए गए। इसी समय दक्षिण की ओर मध्य पोलैंड की दिशा में रूसियों ने शक्तिशाली आक्रमण किया। पहले मोगिलेव और उसके पश्चात श्वेत रूस की राजधानी मिन्स्क पर कब्जा कर लिया गया। इस समय रूसी सेना 200 मील लंबे मोर्चे पर बढ़ रही थी और जर्मनी किसी भी क्षेत्र में अपनी सेना को अन्य किसी स्थान पर प्रयोग करने के लिए हटाने का साहस नहीं कर सकते थे। कुछ ही समय पश्चात रूसी सेना के दल बाल्टिक राज्य और पोलैंड के बीच से उमड़ते हुए आने लगे। लुबनीन, लुआब, व्यालिस्टॉक तथा ब्रेस्ट लिटोवस्क पोलैंड के दुर्ग नगरों पर एक के पश्चात दूसरे पर कब्जा करता चला गया। रूसी सेना धावा करती हुई विस्टुला नदी तक पहुँच गई और एक स्थान पर वारसा से केवल 10 मील की दूरी पर थी। मार्शल रोकोसीवस्की के नेतृत्व में रूसी सेना वारसा पर धावा करने की तैयारी कर ही रही थी कि इसी बीच दुर्भाग्य से वहाँ पर पोलैंड की गुप्त शक्तियों ने विद्रोह कर दिया। आरंभ में तो विद्रोहियों को कुछ सफलता मिली, परंतु आखिरकार विद्रोह को कुचल दिया गया और अवशिष्ट नगर को निर्दयता के साथ विनष्ट कर दिया गया। पोलैंड से उत्तर की ओर बाल्टिक राज्यों में रूसियों द्वारा बड़ी शीघ्रता के साथ फुकोव, नारवा तथा डिवंसक पर कब्जा कर लिया गया। पहली अगस्त को लिथुएनिया की राजधानी कोनांस का पतन हो गया, परंतु पूर्वी प्रशा की सीमा पर जर्मनी ने संगठित होकर प्रत्याक्रमण किया और रूसी प्रगति को रोक दिया। पृष्ठ 455। बाल्कान से जर्मनी का पीछे हटना। बाल्कान प्रदेश में नया आक्रमण आरंभ किया गया। रूसी सेना ने जस्सी पर धावा करके आक्रमण आरंभ किया। रोमानिया ने तुरंत ही युद्ध विराम संधि की शर्तों को स्वीकार करने की घोषणा कर दी और दो दिन पश्चात जर्मनी के विरुद्ध युद्ध घोषित कर दिया। युद्ध विराम संधि पर 13 सितंबर को मास्को में हस्ताक्षर किए गए, परंतु इससे पहले ही रूसी सेना बुखारेस्ट में प्रविष्ट हो चुकी थी और डेन्यूब के किनारे किनारे आगे बढ़ती हुई सितंबर के आरंभ में बुल्गारिया और युगोस्लाविया जा पहुँची। बुल्गारिया ने जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा करके तथा युद्ध विराम संधि के लिए प्रार्थना करके रोमानिया का अनुकरण किया। बेलग्रेड को मुक्त करा दिया गया और मार्शल टीटो के नेतृत्व में युगोस्लाव लोगों के साथ बुल्गारिया की सेना ने बाल्कान से भागती हुई जर्मन सेना को परेशान करना आरंभ किया। पूर्वी यूरोप में जर्मनी के मित्रों में उसका साथ छोड़ने वाला हंगरी अंतिम मित्र था, परंतु रोमानिया के जर्मन पक्ष को त्याग देने के पश्चात उसकी स्थिति असंभव हो गई थी। अक्टूबर के आरंभ में रूसी सेना ने रोमानिया से हंगरी की सीमा को पार कर लिया और तेज़ी से बढ़ती हुई बुडापेस्ट से पैंसठ मील की दूरी तक चली गई। वहाँ पर जर्मनी और हंगरी की सेना ने उसका डटकर सामना किया। हंगरी की सेना का एक भाग तथा उसका कमांडर इन चीफ शीघ्र ही रूसी सेना में आ मिले थे। 20 जनवरी 1945 से पहले हंगरी के साथ युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर नहीं किए जा सके और तब भी उस समय जबकि हंगरी के शासक को पदच्युत कर दिया गया। इस बीच अक्टूबर 1944 में ब्रिटिश सेना यूनान में पटरास के स्थान पर उतर चुकी थी। जर्मन सैनिकों ने शीघ्रता से यूनान छोड़कर भागना आरंभ कर दिया था और भागते हुए उनको ब्रिटिश सेना तथा यूनानियों ने बड़ा परेशान किया। 1944 का अंत होते होते समस्त यूनान मुक्त किया जा चुका था। इस प्रकार जर्मन सेनाएँ पश्चिम, पूर्वी और दक्षिण से 1944 के अंत में जर्मन राज्य की सीमाओं के भीतर वापस लौटने पर बाध्य की गई। यूरोप का युद्ध अपने अंतिम रूप में प्रविष्ट हो रहा था और यद्यपि अभी जर्मनी में प्रभावी प्रतिरोध की क्षमता थी, युद्ध का अंतिम परिणाम स्पष्ट हो चला था। यूरोप में मित्र राष्ट्रों की विजय। मित्र राष्ट्रों की ओर से अंतिम आक्रमण 1945 के आरंभ में किया गया। जर्मन सेना ने दिसंबर के मध्य में आर्डेनीज में भयंकर प्रत्याक्रमण किया और अमेरिकी सेना को कोलीन की ओर बढ़ने से रोक दिया तथा उनके क्षेत्र में 44 मील तक अंदर घुस गई। इस भयंकर प्रत्याक्रमण का लक्ष्य लीज पर कब्जा करना था, जहाँ पर मित्र राष्ट्रों ने अपने अंतिम आक्रमण की तैयारी में प्रचुर मात्रा में रसद इकट्ठा कर रखी थी। अत्यंत भयंकर लड़ाई के पश्चात, जिसमें दोनों दलों को बहुत अधिक हानि उठानी पड़ी, दूसरे वर्ष के आरंभ में जर्मन सेना को पीछे धकेल दिया गया। जर्मन सेना का ये प्रत्याक्रमण अंतिम दाव था और ये भी असफल रहा। परंतु इसने न केवल मित्र सेना से भयंकर नर आहुति ली, अपितु सार पर मित्र सेना के आक्रमण को छह सप्ताह तक रोका रखा और उस सामान्य आक्रमण को भी जनवरी के आरंभ में रूस के आक्रमण के साथ ही साथ जर्मनी के विरुद्ध होने वाला था। 8 फरवरी को ब्रिटिश और कनाडा की सेना ने निजमेगन के दक्षिण पूर्व की ओर आक्रमण आरंभ किया और इसके पश्चात पश्चिमी मोर्चे पर आक्रमण आरंभ हो गया। कुछ ही समय में ट्रायर, क्रेफेल्ड तथा कोलीन आदि नगरों पर कब्जा कर लिया गया। अमेरिका की पहली सेना ने रेमोगेन पर राइन नदी को पार किया। मार्च के मध्य में कोब्लेंस का पतन हुआ और इसके समय तक मोसेल से ऊपर राइन का पश्चिमी किनारा जर्मन सैनिकों से खाली हो गया।
दक्षिण में फ्रांस और अमेरिकी की सेना शत्रु के विरोध का सफल सामना करती हुई सार पर आक्रमण करने के लिए आगे बढ़ रही थी तथा उसने अनेक नगरों पर कब्जा कर लिया था। 25 मार्च तक जर्मन के संगठित विरोध का राइन के पश्चिम में पूर्णतः अंत हो गया था। उत्तर में फ़ील्ड मार्शल मांटगोमरी की अध्यक्षता में 21वीं सेना ने लोअर राइन को चार स्थानों पर पार किया और नदी तट पर एक किलेबंदी पर कब्जा करके 11 दिन उत्तर पूर्व की ओर 100 मील आगे बढ़ गई। इस प्रगति का उद्देश्य रूर का पूर्ण घेरा था, जो अप्रैल के आरंभ तक सफल हो गया था। यद्यपि इस क्षेत्र में जर्मन विरोध 18 अप्रैल तक समाप्त नहीं हुआ। अब राइन से पूर्व तीन स्थानों पर मित्र सेनाओं की स्थिति पूर्णतया सुदृढ़ थी। उत्तर में वेजेल पर, रेमागेन पर तथा मेंज के दक्षिण में ओपन हीम पर। यहाँ से मित्र सेनाओं ने मध्य जर्मन पर आक्रमण करना आरंभ किया। साथ ही वायुयानों ने भयंकर बम की वर्षा की, जिसके परिणाम स्वरूप जर्मनी में भयंकर गड़बड़ी मचने लगी। जर्मनी में अब तीन ओर से आक्रमण हो रहा था, एक उत्तर की ओर, दूसरा जर्मनी के बीच में होकर पूर्व की ओर और तीसरा दक्षिण पूर्व की ओर से। उत्तर में डेनमार्क को जर्मनी से पृथक करने के लिए और दक्षिण पूर्व में डैन्यूब घाटी में रूसी सेना से मिलकर दक्षिणी जर्मनी में भारी जमाव की संभावना का अंत करने के लिए। इस समय तक जर्मनी का संगठित प्रतिरोध समाप्त हो चला था। इसके पश्चात जर्मनी के आत्मसमर्पण तक युद्ध जर्मन नगरों पर मित्र राष्ट्रों के अधिकार करने की कहानी मात्र रह जाता है। पृष्ठ चार सौ छप्पन। जर्मनी का आत्मसमर्पण। पश्चिम में मित्र सेनाओं के आक्रमण आरंभ करने से पहले रूस ने आक्रमण आरंभ कर दिया था। जनवरी के आरंभ में वार्सा पर कब्जा करके रूसी सेना पोलैंड को पार करती हुई जर्मनी में प्रविष्ट हुई। इसी बीच दक्षिण में रूसी सेना बुडापेस्ट में प्रविष्ट हो चुकी थी। उनसे मार्च के अंत तक डैन्यूब के किनारे किनारे बढ़कर ऑस्ट्रिया में प्रवेश किया तथा 25 अप्रैल के मध्य तक ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना तक जा पहुँची। 16 अप्रैल को बर्लिन जर्मनी की राजधानी पर आक्रमण आरंभ हुआ। पाँच दिन पश्चात रूसी सेना ने बर्लिन के उपनगरों में पहुंचकर लड़ना आरंभ कर दिया। पश्चिमी मित्र राष्ट्र इस समय तक पहले ही एल्ब नदी तक पहुँच चुके थे और दोनों सेनाएँ पूर्व और पश्चिमी की ओर से बढ़ती हुई टोगो पर आ मिली। गली गली और घर घर के भयंकर युद्ध के पश्चात 2 मई को बर्लिन ने रूसी सेना के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। दो दिन पश्चात ये सूचना मिली कि हिटलर ने आत्महत्या कर ली है। अब तक लगभग सर्वत्र जर्मन प्रतिरोध का अंत हो चुका था। जिस दिन बर्लिन पर कब्जा हुआ, उसी दिन इटली में जर्मन सेनाओं ने हथियार डाल दिए थे। इसके दो दिन पश्चात उत्तरी पश्चिमी जर्मनी, हॉलैंड और डेनमार्क में भी जर्मनी सेनाओं ने आत्मसमर्पण कर दिया। सात मई को पूर्ण एवं अंतिम आत्मसमर्पण हुआ और समर्पण पत्र पर जर्मनी की ओर से जनरल जॉदल ने रोम्स में जनरल आइसनहावर के हेडक्वार्टर में हस्ताक्षर किए।
जापान का आत्मसमर्पण। सितंबर 1941 में प्रथम वॉशिंगटन सम्मेलन में चर्चिल और रूजवेल्ट ने ये निश्चय किया था कि पहले मित्र राष्ट्रों की समस्त शक्ति लगाकर पश्चिमी यूरोप में जर्मनी को परास्त करने का प्रयत्न किया जाएगा और इसमें सफलता प्राप्त होने के पश्चात समस्त शक्ति को पूर्व में जापान के विरुद्ध केंद्रित किया जाएगा। जब मित्र राष्ट्रों की शक्ति को जापान के विरुद्ध लगाने का समय आया, उससे पहले ही सुदूर पूर्व युद्ध में महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त की जा चुकी थी। 1942 के अंत तक जापानी अपने उत्कर्ष की चरम सीमा तक पहुँच चुके थे। अगले वर्ष पूर्व में ब्रिटिश सैनिक कार्यवाही का मुख्य क्षेत्र बर्मा था, जहाँ पर जापानियों को अत्यधिक परेशान किया गया, विशेषकर उनके संचार साधनों को काटकर। जब फरवरी 1944 के आरंभ में जापानियों ने आराकान मोर्चे पर आक्रमण किया तो उसको विफल कर दिया गया। एक महीने पश्चात जापानियों ने भारत पर आक्रमण करने के उद्देश्य से ब्रह्मपुत्र की घाटी में प्रवेश करने के विचार से आसाम पर भयंकर आक्रमण किया। तीन महीने की घमासान लड़ाई के बाद जापानियों में भगदड़ मच गई और जब वे चिंदबिंद नदी को पार कर रहे थे तो ब्रिटेन की चौदहवीं सेना ने उनका पीछा किया। इसके पश्चात छह महीने का घमासान युद्ध आरंभ हुआ, जो वर्षा काल में भी चलता रहा। पहली जनवरी 1945 तक चौदहवीं सेना ने चिंदबिंद नदी को पार कर लिया था और इसी कारण ब्रिटिश सेनाएँ अराकान मोर्चे के साथ साथ बढ़ रही थी। जनवरी में लेडो सड़क जो भारत से बर्मा चीन को जाती थी, जापानी सेना से मुक्त घोषित कर दी गई और इस प्रकार चीन के लिए स्थलीय मार्ग खुल गया। दक्षिण की ओर लेशियो और मांडले पर मार्च में और रंगून पर मई के आरंभ में अधिकार कर लिया गया। इस दीर्घकालीन संघर्ष के परिणाम स्वरूप जापानी लोग बर्मा में निश्चयात्मक रूप में परास्त कर दिए गए। इसके पश्चात मित्र सेनाओं को मलाया में उतारने की तैयारी की गई, परंतु इन योजनाओं को क्रियान्वित करने से पहले ही जापान में सामान्य रूप से आत्मसमर्पण कर दिया। पृष्ठ चार सौ सत्तावन। प्रशांत महासागर में भी जापान की शक्ति क्षीण हो चुकी थी। 1943 के उत्तरार्ध में मित्र सेनाओं ने विशेषतया अमेरिका, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की सेनाओं ने प्रशांत महासागर के छोटे छोटे टापुओं पर पुनः अधिकार करना आरंभ कर दिया था। सितंबर 1943 के आरंभ में जनरल मैकार्थर ने न्यूगिनी पर आक्रमण आरंभ किया, जहाँ पर जापानियों का कब्जा होने के बावजूद ऑस्ट्रेलिया और हॉलैंड के सैनिकों ने दक्षिण पूर्व में अपने पैर जमा लिए थे। इस आक्रमण के पश्चात नवंबर में गिलबर्ट टापुओं पर तथा 1944 के आरंभ में मार्शल और एडमिरल्टी टापुओं पर अधिकार कर लिया गया। आखिरकार मित्र राष्ट्र जल, थल और नभ में सर्वोच्चता प्राप्त करने में सफल हुए और अब ऐसी स्थिति में थे कि जापान की रसद और संचार व्यवस्था को खतरे में डाल सकते थे।
अक्टूबर 1944 में अमेरिकी सेना फिलिपाइन द्वीप समूह के लीटी द्वीप में उतरी। लूजो से जापानी बेड़े को खदेड़ दिया गया। इस द्वीप में जापानियों को पूर्णतया परास्त करने में दो महीने लगे, परंतु वर्ष का अंत होने से पहले अनेक द्वीपों में मित्र सेनाएँ सफलतापूर्वक उतारी गई और जनवरी 1945 के आरंभ में मुख्य द्वीप लूजो पर सफल आक्रमण किया गया। 4 फरवरी को अमेरिकी सेना ने फिलीपाइंस की राजधानी मनीला में प्रवेश किया। 5 जुलाई 1955 को फिलीपाइंस की पूर्ण मुक्ति की घोषणा की। अब जापानी छह महीने से निश्चयात्मक रूप से रक्षात्मक युद्ध कर रहे थे। अमेरिकी सेनाएँ धीरे धीरे मुख्य जापानी द्वीपों के निकट पहुँच रही थी। मार्च में इवोजीमा पर अधिकार करके अमेरिकी सेना मुख्य जापानी द्वीप होन्शु से 775 मील की दूरी पर रह गई थी। जून के मध्य में अमेरिकियों ने फार्मोसा और जापान के बीच रियोक्यू द्वीप में ओकिनावा पर विजय प्राप्त की। न्यूगिनी, न्यू ब्रिटेन, बोर्नियो तथा फिलीपाइंस में जापानी सेनाएँ पीछे धकेली जा रही थी, यद्यपि वे उन्मत्त होकर प्रतिरोध कर रही थी। उधर जापानी द्वीपों में अमेरिकी बम वर्षकों ने कोहराम मचा रखा था। याकोहामा का आधे से अधिक भाग नष्ट किया जा चुका था और टोक्यो, ओसाका, नागोया, कोबे तथा अन्य जापानी नगरों को भी अत्यधिक क्षति उठानी पड़ी थी। यूरोप में मित्र राष्ट्रों की विजय के समय जापान की स्थिति संकटपूर्ण थी और यद्यपि वे अब भी मित्र सेनाओं से भयंकर नरसंहार करने की क्षमता रखता था। तभी युद्ध का अंत स्पष्ट हो गया था। अप्रैल में रूस ने जापान के साथ अपनी तटस्थता की संधि को भंग कर दिया। जापान के विरुद्ध 8 अगस्त को युद्ध की घोषणा कर दी और तुरंत ही मंचूरिया की सीमा पर अपनी सेना लड़ने के लिए भेज दी। जुलाई में अमेरिका, ब्रिटेन और चीन में पोर्ट सडाम में से जहाँ पर एक सम्मेलन हो रहा था, एक घोषणा प्रचारित की, जिसमें उन शर्तों का उल्लेख किया गया था जिन पर वे शांति समझौता करने के लिए तैयार थे। पृष्ठ चार सौ अट्ठावन। शर्त ये थी कि या तो जापान बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दे, अन्यथा पूर्ण विनाश के लिए तैयार रहे। जापानियों ने इस चेतावनी की उपेक्षा की, परंतु 6 अगस्त को उसको ज्ञात हुआ कि मित्र राष्ट्रों की उसकी विनाश करने की धमकी सर्वथा कोरी नहीं थी, क्योंकि इस दिन हिरोशिमा पर प्रथम अणुबम गिराया गया। इस अणुबम ने जो विनाश किया वह अवर्णनीय है। चार वर्ग मील में नगर सर्वथा ध्वस्त हो गया और छह वर्ष के युद्ध में ब्रिटेन में हवाई हमलों के कारण जितने मनुष्य मारे गए थे, उसने अधिक नरसंहार इस अकेले अणुबम ने किया। फिर भी जापानियों ने आत्मसमर्पण का निश्चय नहीं किया। तीन दिन पश्चात दूसरा अणुबम नागासाकी पर डाला गया और इसका भी वैसा ही विनाशकारी प्रभाव हुआ। अगले ही दिन जापानियों ने पोर्ट सडाम घोषणा की शर्त को स्वीकार कर संधि के लिए प्रार्थना की और 14 अगस्त को जापान ने मित्र राष्ट्रों की मांगों को स्वीकार कर लिया। समर्पण पत्र पर टोक्यो की खाड़ी में अमेरिकी युद्धपोत मियोरी में 2 सितंबर को जापानी दूत ने हस्ताक्षर किए और द्वितीय विश्व युद्ध पूरी तरह बंद हो गया।
अध्याय पैंतीस समाप्त। आधुनिक विश्व का इतिहास पुस्तक समाप्त।